हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvr study परिवार में। दोस्तों आज की इस क्लास में आप नया चैप्टर सीखेंगे। आ, क्लास सेवन्थ के एनसीईआरटी मैथ में चैप्टर नंबर सेवन होगा, जिसका नाम है त्रिभुजों की सर्वांग समता। देखो यार, ये सर्वांग समता वर्ड क्या है, समरूपता क्या है, इसके बारे में कुछ हम गहन अध्ययन करेंगे, प्रैक्टिकली आपको दिखाएंगे। ठीक है, तो जरा आप ध्यान से देखो आपके सामने क्या है। ये दो डिब्बी रखी हैं इंक की, दिख रही ना? इनको ऐसे करके भी देख लो, दिख रही। इन दोनों में आपको एक चीज़ अंतर नज़र आ रहा होगा, कोई है कोई अंतर क्या? दोनों एक जैसे हैं ना, एक जैसे ढक्कन है, एक जैसे लाल पीला बना है, एक जैसे बूंद बना है, एक जैसे यहाँ पे देखो लिखा भी है हंड्रेड एम एल, इसमें भी इसमें भी सब कुछ वही है ना। तो ये डिब्बी कौन सी है, ये डिब्बी कौन सी है आपको पता है? ये डिब्बी सर्वांगसम है। क्या है ये? सर्वांगसम है, जिन्हें इंग्लिश में कॉन्ग्रुएंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कॉन्ग्रुएंस बोलते हैं, C O N G R U E N C E. ठीक ना, बात समझ में आई? अगर मैं आपके सामने दूसरा एग्जाम्पल पेश करता हूं, इसको हटा दो, इधर साइड में कहीं रख दो। दूसरा एग्जाम्पल ये देखो आप, ये दोनों में कोई अंतर लग रहा है आपको? कलर में या लंबाई में, मोटाई में कुछ अंतर लग रहा है? नहीं ना। देखो कहीं भी बनावट देख लो, यहाँ भी दरार टाइप का है, यहाँ भी है, इसमें भी एक टांगने वाला लगा है, इसमें भी लगा है, है ना, इसमें इधर हल्का कट है, इधर भी है। मतलब ये दोनों क्या हैं? ये दोनों क्या हैं? ये दोनों सर्वांगसम है कि समरूप है? सर्वांगसम है। सर्व अंग सम मतलब सभी अंग एक समान। अगर ये अंगुली इतनी बड़ी है तो ये भी इतनी बड़ी रहे, या अंगुलियां सर्वांगसम नहीं है, समरूप हैं। समरूप क्यों है? क्योंकि इनमें कट देखो तीन बना है ना, इसमें भी बना है, लेकिन ये बराबर नहीं है। बराबर होती तो सर्वांगसम कही जाती। तो ये समरूप है लेकिन सर्वांगसम नहीं है। बात समझ गए ना? ठीक। लेकिन अगर हम ऐसे बोलें, ये अंगुली इस हाथ की और इस हाथ की अंगुली कनगुली छोटकी वाली, तो ये क्या है? ये सर्वांगसम है, ये एकदम बराबर होंगी। अगर इनको दोनों को मिलाएं तो ये क्या है? देखो एकदम बराबर है, सर्वांगसम है, ये सर्वांगसम है, लेकिन ये आपस में सर्वांगसम नहीं है एक हाथ की। दूसरा एग्जाम्पल और भी देख लो, ढेर सारे एग्जाम्पल हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। ये दोनों एग्जाम्पल देख लो, ये दोनों क्या है? ये भी दोनों क्या है? ये दोनों सर्वांगसम हैं, क्योंकि दोनों एक समान है। टोपी भी वैसे है, कैप भी देखो उसी कलर में भी है, बाकी वगैरह जो भी चीज़ें लिखी पड़ी सब हैं वैसे हैं, एकदम सेम सेम। यानी ये क्या है? सर्वांगसम है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि भैया ये सर्वांगसम है सब, तो समरूप क्या होता है? तो मैं उसको भी यहीं पे दिखा दूंगा समरूप क्या होता है। जैसे मैंने ये डिब्बी इसमें का ले लिया, इसमें का ये ले लिया, तो ये दोनों क्या है? समरूप हैं। ये दोनों क्या हैं? समरूप हैं। अब ये सर्वांगसम नहीं है, ये समरूप हैं।
समरूप का मतलब ये कि इसमें भी एक ढक्कन लगा है, इसमें भी एक ढक्कन लगा है, इसकी टंकी थोड़ा बड़ी है, इसकी टंकी थोड़ा छोटी है, लेकिन है उसी रूप की, है उसी रूप की, काम वही करती है। ये भी ये भी, इसमें ज़्यादा आता है, इसमें कम आता है, कलर से कोई मतलब नहीं है। बात समझ रहे हो ना? तो ये होता है क्या, सर्वांगसम और समरूप में अंतर। आप समझ गए कि नहीं समझ गए? कमेंट करके जरूर बताना सर्वांगसम और समरूप क्या होता है। समरूप को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बता देता हूँ। समरूप को इंग्लिश में कॉन्ग्रुएंट बोलते हैं। इंग्लिश में भी देख लो आप लोग, ये सर्वांगसम है, कॉन्ग्रुएंस होता है, समरूप मतलब कॉन्ग्रुएंट होता है। इनमें थोड़ा सा अंतर होता है, R U E N T होता है, इसमें R U E N C होता है। समरूप मतलब एक प्रकार से आप समझ लो भैया सिमिलर, ठीक है। सर्वांगसमता की एक परिभाषा समझ लो जो किताबी परिभाषा है। किताबी परिभाषा ये कहती है कि जब एक आकृति दूसरी आकृति को हाँ पूरा पूरा ढक लेती है तब वो क्या कहलाती है, समरूप, ओ सॉरी सर्वांगसम आकृतियाँ कहलाती हैं। अक्स, देखो जब एक आकृति का अक्स यानी कि ट्रेस कॉपी दूसरी आकृति को पूरा पूरा ढक ले तो इसे सर्वांगसम आकृति कहते हैं। मतलब ये आकृति अगर काट करके इसके ऊपर रख दें तो ये पूरा पूरा इसको ढक ले, दिखे ना कहीं, तो वो क्या कहलाएगी, वो सर्वांगसम कहलाएगी। जैसे ये डिब्बी देख लो एग्जाम्पल के लिए, इसको बार बार ला रहा हूँ। अगर मैं इस डिब्बी के ऊपर ये डिब्बी चढ़ा दूँ, ये देखो, और इसको पूरा पूरा ढक ले, कहीं से दिखे ना, देखो दिख रहा है क्या कहीं से, बोलो दिख रहा है? अगर सही से बैठ गया, मेरे रखने में गलती ना हुई, तो आप नीचे वाले डिब्बी का एक पार्ट नहीं देख पाओगे कहीं से। दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना? इसको ऊपर कर दो तब नीचे वाली नहीं दिखेगी, कहीं से भी नहीं दिखेगी, हल्का भी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये दोनों सर्वांगसम है। लेकिन अगर हम बोलें कि भैया इस डिब्बी के ऊपर इसको चढ़ा दो, मतलब आप समझ रहे हो, भेड़ के ऊपर हाथी, तो ये देखो नीचे वाली डिब्बी तो नहीं दिख रही है, लेकिन अगर आप इसको इसके ऊपर करोगे तो इसको पूरा पूरा नहीं ढक रही है, नीचे वाली डिब्बी दिख रही है, दिख रही है ना। तो ये आकृति इस प्रकार की क्या है, ये सर्वांगसम नहीं है, ये समरूप है लेकिन सर्वांगसम नहीं है। सर्वांगसम का मतलब ये है कि अगर उन दोनों आकृतियों को जिनको आप सर्वांगसम बता रहे हैं उनको एक दूसरे के ऊपर रखें तो वो पूरा पूरा ढक लें एक दूसरे को, कहीं से भी दिखे ना, तो वो सर्वांगसम होती है, अन्यथा समरूप कहलाती है। जैसे दोनों हथेलियाँ क्या हैं, ये ये क्या है, ये सर्वांगसम है। इनको अगर ऐसे आप करोगे, ऐसे करके करोगे तो नीचे वाली कहीं दिखेगी अंगुली, नीचे वाली कहीं दिखेगी, अंगूठा छोड़ के, अंगूठा क्योंकि सीधा सीधा वैसे नहीं बैठेगा हमारा, फिलहाल हो सकता है आपका हो जाए। तो देखो और सभी अंगुलियों में चारों में देखो नीचे वाली दिख रही है क्या? अब अगर सही से आप रख पाए हो तब, नहीं रख पाए हो तो अलग बात है, नहीं दिख रही ना, मतलब मैंने दोनों हाथ को नीचे ऊपर रखा है, अगर अंगुलियों को आप ध्यान से देखो तो नहीं दिख रहा है ना। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये समरूप नहीं है, सर्वांगसम है, समझ गए ना। लेकिन हाँ अगर मैं बोलूँ ये अंगुली इसके क्या है, तो ये समरूप है, सर्वांगसम नहीं है, क्योंकि ये छोटी है ये बड़ी है, लेकिन इसमें भी जैसे बना, इसमें बना, इसमें भी बना, इसमें भी बना है, समझ रहे हो ना। तो ये होता है सर्वांगसम और समरूप की पूरी कहानी। हर प्रकार की आकृति में और हर जगह इसकी जो कंडीशन है अलग अलग होती है। रेखा खंडों में अलग होता है, आकृति में अलग होता है, ठीक है, कोण में अलग होता है इसका नियम कंडीशन। आकृति में मैंने दिखा दिया आपको, जैसे डिब्बी वगैरह का आपको प्रैक्टिकली दिखा दिया। इसमें आप ये भी कर सकते हो, इसको आप ब्लेड से काटो ऐसे बराबर से और इसको लाके इसके ऊपर रख दो, पूरा पूरा ढक लेगा तो सर्वांगसम है। वहीं अगर रेखाखंडों में सर्वांगसमता की बात करें तो इसमें ऐसे देखा जाता है कि दोनों रेखाखंड अगर बराबर लंबाई के हैं तो वो सर्वांगसम है। क्यों? क्योंकि रेखाखंड कभी मोटा पतला नहीं होता है कि एक रेखाखंड आप मार्कर से खींच दो मोटी वाली पेन से और एक रेखाखंड आप छोटकी पेन से खींच दो तो कहो ये मोटकी है ये पतल की है, ऐसे नहीं, मतलब आप बराबर मोटाई का खींचोगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका रेखाखंडों में सर्वांगसमता। अगर हम आगे बात करें इसमें कोणों की सर्वांगसमता के बारे में, तो यहाँ पर कुछ मटेरियल हमने आपके लिए उपलब्ध कराया है। कोणों की सर्वांगसमता में क्या है भैया, यदि दो कोणों की माप जो है एक समान हो तो वो सर्वांगसम होते हैं। कोणों की माप एक समान हो कहने का मतलब अगर एक कोण चालीस अंश का है तो दूसरा भी चालीस अंश का होगा। अगर एक तीस अंश का है एक चालीस अंश का है तो ये सर्वांगसम नहीं है। क्यों? क्योंकि इनका झुकाव ज़्यादा कम हो जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं? देखो जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको दिखा दूं, थोड़ा इसमें कम अंतर आपको समझ में आ रहा होगा, ज़्यादा अंतर वाला दिखा देता हूँ। देखो इन दोनों में ये दोनों क्या हैं, ये दोनों सर्वांगसम कोण हैं। कुछ लोगों के मन में आ रहा होगा कि इसकी खोपड़ी तो ज़्यादा बड़ी है, यहाँ तक निकली है, इसकी तो छोटी है, तो ये दोनों सर्वांगसम कैसे हैं? लेकिन ये दोनों सर्वांगसम हैं क्योंकि ये जो निशान होता तीर का ये सिर्फ दिशा बताती है, इसे आप कितनी भी बड़ी खींच दो इससे नहीं मतलब है। ये झुकाव देखा जाता है, ये जो चालीस का है इसमें भी चालीस है, इसमें भी है। जबकि इसमें अगर मैं बात करूँ आपको जो दिखा रहा हूँ, इसमें देखो ये दोनों सर्वांगसम नहीं है। क्यों? क्योंकि भले ये रेखाओं की लंबाई बराबर हो, इसकी इसकी बराबर हो, इसकी और इसकी बराबर हो, लेकिन ये देखो तो सीधा सीधा नब्बे अंश का कोण बना रहा है, ये सीधा है और सीधा है, और ये बहुत ज़्यादा बना रहा होगा, तीस चालीस के बीच बना रहा है। मतलब इन दोनों का जो झुकाव है इतना देखो, इसका फैलाव इतना है जबकि इसका इतना ही है। ये चीज़ बराबर होना चाहिए। बात समझ में आई ना? देखो लाइट भी आ गई, बात समझ में आई ना? तो ये होता है कोणों में सर्वांगसमता की शर्तें, आप समझ गए हो अच्छी तरह से। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया ना? चलिए आगे चलते हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर लीजिए। अगर आप इसे डेमो देख रहे हैं तो इतना कर लीजिए। अगर आप इसे ऐप में लिए हैं, कोर्स अच्छी तरीके से पढ़ रहे हैं तो नोट्स बनाइए और अच्छे से तैयारी करिए। इसके बाद इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट एक बात आती है, वो क्या है? वो है सर्वांगसमता का चिन्ह।
जैसे अगर हमने कहा आपसे ए लिखो तो आप जानते हो ए ऐसे लिख दोगे, बचपन में पढ़े हो A B C D, A है। उसी तरह से सर्वांगसमता का भी एक चिन्ह होता है जिसमें दो लंबी लाइन खींची जाती हैं समांतर और एक लाइन ऐसे तिरछी मिर्ची ऐसे नीचे गड्ढा करके ऐसे खींच देते हैं। ये सर्वांगसमता का चिन्ह है। अगर कहीं लगा है तो आप ये बात समझ जाना कि सर्वांगसम है। अगर कहीं ऐसे लिखा है ए और बीच में ऐसे दो लाइन है और फिर ऊपर से ऐसे लाइन गई है और बी लिखा है, इसका मतलब ए सर्वांगसम बी। समझ गए ना, भूलना नहीं, ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक बता रहा हूँ, कॉन्सेप्ट। बोर्ड पे कुछ कारणों से आज संभव नहीं हो पाया, नहीं तो मैं आपको बोर्ड पे ही पढ़ाया होता। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री यानी कि निर्देशांक ज्यामिति का बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट कॉन्ग्रुएंस यानी कि सर्वांगसमता। ये दो मैंने डिब्बी लिया है, तो इनको अगर आप ध्यान से देखो तो इनकी दोनों की जो आकृति है, जो संरचना है, वो एक जैसी है। देखो कलर पे मत जाना, कलर मैं ब्लैक भी यहाँ पे रखा हूँ, आपको ब्लैक भी दिखा सकता हूँ। तो मतलब टोपी वैसे है, ढक्कन भी इसमें है, इसमें भी है, बनावट देखो, इसका गोलाई भी वैसे, सब कुछ वैसे है, है ना। लेकिन ये क्या सर्वांगसम है? नहीं, ये समरूप हो सकते हैं लेकिन सर्वांगसम नहीं है। सर्वांगसम का मतलब ये होता है सर्व अंग सम, मतलब ये दोनों सर्वांगसम है। थोड़ा सा मैं आपको बता दे रहा हूँ दोबारा से, सर्वांगसम का मतलब सब बराबर, समझ रहे हो ना। तो ये दोनों सर्वांगसम है, लेकिन अगर इसमें से मैं कोई एक हटा देता हूं, इनको लेता हूं, तो ये सर्वांगसम नहीं है। तो उस तरह से सर्वांगसमता के बारे में हम पढ़ेंगे, त्रिभुजों के बारे में। त्रिभुजों का थोड़ा सा अलग रूल होता है इन सभी साधारण वस्तुओं से हटकर। वो क्या है, देखो तीन कंडीशन होती है। पहली कंडीशन है कोई भी दो त्रिभुज सर्वांगसम कब हो सकता है, उसके लिए सबसे पहली शर्त यह है कि यदि किन्हीं दो त्रिभुज की सभी भुजाएं क्या हों, आपस में बराबर हों, सभी भुजाएं आपस में बराबर हों, या फिर अगर ये नहीं है तो छोड़ो जाने दो। दूसरी कंडीशन है यदि किसी दो त्रिभुज के दो कोण और उसके अंतर्गत आने वाली भुजा बराबर हो तब भी त्रिभुज सर्वांगसम हो सकता है। कब कब दो त्रिभुज सर्वांगसम, पहला नंबर तो तब हो सकता है जब उस दोनों त्रिभुज की तीनों भुजाएं सभी का क्या हो, मतलब इक्वल हो, बराबर हो, एक दूसरे के क्या हो, बराबर हो। और दूसरा क्या है कि दो कोण बराबर हों दोनों त्रिभुज के और उसके अंतर्गत जो भुजा आती है दोनों कोण के वो भी बराबर हो। या फिर अगर इन दोनों में से कुछ नहीं है तो तीसरा क्या है कि दो भुजा और उसके अंतर्गत आने वाला एक कोण बराबर हो तो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो सकते हैं। इसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊंगा अलग अलग कंडीशन में, उसके लिए हमारे साथ बने रहना एंड तक और फिर आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं अलग अलग कंडीशन में कैसे होता है त्रिभुजों का सर्वांगसमता। ध्यान से देखना, वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना जिससे कि आप क्लास पढ़ सकें। देखिए त्रिभुज के सर्वांगसमता की तीन शर्तें हैं जिसमें यस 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 सर्वांगसमता, ट्रिपल एस सर्वांगसमता, ये क्या होती है, मतलब साइड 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 सर्वांगसमता। जैसे कि अभी आपने जस्ट देखा था, हमने बताया था पहली शर्त होती है भुजा भुजा भुजा, है ना। मतलब अगर दोनों त्रिभुज की जो भुजाएं हैं, अंतर्गत भुजाएं जो हैं वो अगर बराबर हैं, क्या है, इक्वल हैं, तो वो भी त्रिभुज सर्वांगसम होता है। तो भैया इसे क्या बोलते हैं, यस यस यस। यहाँ पर मतलब समझ लो, यस का मतलब होता है साइड, साइड मतलब भुजा, ठीक है। यस मीन्स साइड और साइड मीन्स भुजा। और जो ये लिखा है ए का मतलब है भैया आर्म्स, ठीक है, आर्म्स, आर्म्स मतलब क्या होता है, ओ सॉरी साइड मतलब भुजा, तो आर्म्स मतलब क्या होगा, सॉरी ए ए मतलब एंगल, क्या होगा, angle, A N G L E, angle, angle मतलब कोण, ठीक है। तो ए का मतलब कोण, एस का मतलब साइड यानी भुजा। दूसरा क्या है, दूसरा मैंने आपको बताया था कि जब किन्हीं दो त्रिभुज की दो भुजाएं और एक कोण बराबर हो तो सर्वांगसम हो सकता है। तो मतलब भुजा कोण भुजा सर्वांगसमता, इसे क्या बोलेंगे, कोण भुजा कोण सर्वांगसमता। लेकिन तीनों का फिगर हम आपको दिखाएंगे तब आपको क्लियर होगा कि ये कैसे होता है। तीनों हेडिंग लिख लो, उसके बाद हम एक एक पे चलते हैं। याद रखना क्लास सेवंथ की N C E R T math channel number तीन पर चल रही है, जिसका नाम ऊपर आपको रेड कलर में अभी दिख जाएगा, उसको जरूर नोट कर लेना, क्योंकि ये क्लास पंद्रह अगस्त के बाद उसी चैनल पे चलेगी। तो पंद्रह अगस्त के बाद उसी चैनल पे चलेगी, main channel P V R study Allahabad पे नहीं चलेगी। देखो इसे अच्छे से समझ लो क्या कहता है ये, बहुत ध्यान से देखो। यस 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 सर्वांगसमता मतलब भुजा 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 सर्वांगसमता। यदि किसी त्रिभुज की सभी भुजाएं दूसरे त्रिभुज की संगत भुजाओं के बराबर हों तो ऐसा त्रिभुज सर्वांगसम त्रिभुज कहलाता है। जैसे कि पहला त्रिभुज है P Q R. P Q R की अगर हम भुजा देखें आर पी, तो ये चार पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है। कितना है, चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। और इसकी संगत भुजा अगले त्रिभुज में क्या है, इसकी संगत भुजा अगर देखें अगले त्रिभुज में तो ए सी है, ए सी भी चार पॉइंट पाँच है, यानी बराबर है, है ना। वहीं अगर इसकी दूसरी भुजा की बात करें क्यू आर, तो क्यू आर है पाँच सेंटीमीटर और इसकी संगत भुजा दूसरे त्रिभुज में देखो तो है बी सी, जो कि पाँच सेंटीमीटर है। अब ये संगत भुजा क्या होती है, आसन्न कोण क्या होते हैं, रैखिक युग्म क्या होता है, रेखा क्या होता है, रेखाखंड क्या होता है, कोण क्या होता है, इनके बेसिक अध्ययन के लिए आप पिछले क्लास को देखिए। ज़्यादा जानकारी के लिए कमेंट करिए, क्योंकि जीरो लेवल मैथ में ये सब पढ़ा दिया गया है, इस कॉन्सेप्ट में इसमें नहीं है, ठीक है। ये आपका निर्देशांक ज्यामिति चल रहा है, इसके पिछली क्लासों में सब क्लियर कर दिया गया अलग अलग, समझ में आया ना। तो वहीं अगर एक और भुजा की बात करें पी क्यू की, तो भैया ये तीन सेंटीमीटर है। इसकी संगत भुजा जो इसमें ए बी है वो भी तीन सेंटीमीटर है। तो कहने का ये मतलब आप देख रहे हो फाइनल में ये सभी भुजाएं क्या हैं, दूसरे त्रिभुज की संगत भुजाओं के इक्वल हैं, अतः ये त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम है। और सर्वांगसम का ये चिन्ह होता है, इसको ऐसे बना लेना। कैसे होता है चिन्ह भैया, दो बार बराबर खींच देना, उसके बाद ऊपर एक ऐसे डंडी खींचना, ऐसे नीचे घुसाना, फिर ऐसे ऊपर से निकाल देना, बस ऐसे। ये क्या है, सर्वांगसमता का चिन्ह है। हाँ, तो मैं आपको बता रहा था कि पंद्रह अगस्त के बाद आपकी ये क्लास pvr study के चैनल नंबर तीन पर चलेंगी, जिसका नाम है PVR study class ninth and tenth. आप PVR study three point zero लिखकर यूट्यूब पे सर्च करोगे तब भी मिल जाएगा, जिसमें चार से पाँच हज़ार स्टूडेंट जुड़े हैं, क्लास नाइन्थ वाले चार पाँच हज़ार स्टूडेंट जुड़े हुए हैं। तो आप भी जाके जुड़ जाओ फटाफट, क्योंकि इसमें भैया डेढ़ दो लाख स्टूडेंट हैं, लेकिन ये कई तरह के स्टूडेंट हैं। तो आप लोग जैसे हो ना वैसे चैनल में जाओ, फटाफट ज्वाइन करो, आज ही सब्सक्राइब कर लो। डिस्क्रिप्शन में देखो आपको ये नाम दिख रहा होगा, नहीं तो आप यूट्यूब पे सर्च भी कर लेना, जो मैंने लिखा रेड कलर में, इसको लिख के जैसे सर्च करोगे तुरंत मिल जाएगा। इन दो चित्रों को ध्यान से देखिए, ए बी सी और डी ई एफ, ये दोनों अलग अलग त्रिभुज हैं। जरा ध्यान से अगर आप देखो तो ए बी सी में आपको दिख रहा होगा कि इसकी भुजा ए बी सेवन सेंटीमीटर है और भैया बी सी फाइव सेंटीमीटर है, वहीं ए सी का माप दिया ही नहीं है। इसी तरह अगर अगले में देखो तो डी ई पाँच है और ई एफ क्या है, सात सेंटीमीटर है। हम बात कर रहे हैं S A S, side angle side सर्वांगसमता, मतलब कॉन्ग्रुएंस की। ये क्या होता है, जब किसी त्रिभुज की क्या होता है, जब किसी त्रिभुज की दो भुजाएं और उसके अंतर्गत आने वाला कोण दूसरे त्रिभुज की दोनों भुजाएं और उनके संगत कोण के बराबर होता है, तो इस तरह से त्रिभुज सर्वांगसम कहलाते हैं। आप इसमें देखो, नीचे स्पष्टीकरण लिखना चाहो तो लिख दो, उपरोक्त चित्र में उपरोक्त चित्र में भुजा A B equal E F, E F क्या है, ए बी भुजा के संगत भुजा है दूसरे चित्र में, ठीक है, है कि नहीं। ये कितना है, सेवन सेंटीमीटर, लिख दो ब्रैकेट में, ठीक है। आगे लिखो, दूसरी भुजा कौन कौन सी है भैया, बी सी, बी सी बराबर है डी ई के, ब्रैकेट में लिख दो पांच सेंटीमीटर। और और अंतर्गत कोण, अंतर्गत कोण कौन सा है, बी किसके बराबर है, अंतर्गत कोण ई के बराबर है, और बराबर लिख दो पचास सेंटीमीटर। आप नीचे लिखो भाई, लिखो भी ना, हम जरूरी कि सब लिखे यहाँ पर, हिंदी तो लिखना आता है ना, लिखो। अतः यस ए एस सर्वांग समता प्रतिबंध के अंतर्गत यस ए एस, ये मैंने लिखा है एस ए एस, अतः यस ए एस सर्वांग समता प्रतिबंध के अंतर्गत ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं। क्या है दोनों त्रिभुज, कॉन्ग्रुएंस हैं, सर्वांगसम हैं। लिख लो जल्दी से।
अगला है ए एस ए सर्वांग समता, मतलब एंगल साइड एंगल सर्वांग समता, जिसे कहते हैं कोण भुजा कोण सर्वांग समता। इसमें क्या होता है साथियों, इसमें यह होता है कि यदि किसी त्रिभुज के दो कोण और उसके संगत भुजा दूसरे त्रिभुज के संगत दो कोण और सर उसके अंतर्गत आने वाली भुजा के इक्वल होते हैं तो सर्वांगसम कहलाते हैं। जैसे इसमें दो त्रिभुज आप देख रहे होंगे, एक इधर बना है भैया ए ओ सी और इधर बना है बी ओ डी। इसमें अगर आप देखो तो शीर्षाभिमुख कोण ए ओ सी मतलब ये कोण ओ, और इसका भी शीर्षाभिमुख कोण बी ओ डी ये वाला, दोनों बराबर है, बराबर है ना। यहाँ पे आप लिख सकते हो कोण ए ओ सी इक्वल कोण बी ओ डी, भाई बराबर है ना। क्यों है? क्योंकि ये शीर्षाभिमुख कोण है। आप यहाँ लिख सकते हो शीर्षाभिमुख कोण। ये मैं आपको सब बता चुका हूँ, पहले पढ़ा चुका हूँ, नहीं आता तो कमेंट करके बताना, बताया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अगर आप एक बात और देखो तो और भी एक कोण बराबर है, कौन? कोण सी बराबर कोण डी। क्यों? क्योंकि ये क्या है, संगत कोण है कि नहीं, है ना। तो बताना अगर नहीं समझ में आएगा तो इसको लिख लो जल्दी से। तो इस तरह से, और हाँ भुजा ए सी इक्वल भुजा B D, A C equal B D, ये क्या है, अंतर्गत भुजा है इन कोणों के, अंतर्गत है कि संगत भुजा है? संगत भुजा है, मतलब इन दोनों कोणों की संगत भुजा, यानी कोण जो सत्तर अंश का बन रहा है और कोण तीस अंश का बन रहा है, इन दोनों की संगत भुजा ऐसी है ना। इसमें भी वैसे चाहे तीस अंश वाला कोण ले लो, चाहे ये वो सॉरी सत्तर वाला या तीस वाला, दोनों की क्या है संगत भुजा है, ये बी डी है ना, क्योंकि इसी से तो जुड़ा है ना। संगत मतलब जानते हो जो उससे जुड़ा हुआ हो, बस यही समझो एक प्रकार से। तो जिस तरह कंडीशन इधर है उसी तरह उधर भी है। इसे आप लिख लो तो ज्यादा बेहतर समझ में आएगा। इसे आप थोड़ा अच्छा तरीके से ऐसे समझ सकते हो कि जैसे कोण सी और कोण डी के बराबर है, उसी तरह से ये कोण ए कोण बी के बराबर होगा। क्यों नहीं होगा भाई, सोचो, अगर इसमें कोण सी सत्तर है और ये तीस है शीर्षाभिमुख वाला, तो जो बचेगा ये अस्सी बचेगा। क्यों? क्योंकि सत्तर तीस सौ और अस्सी एक सौ अस्सी, त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी होता है। तो उसी तरह यहाँ भी सत्तर और ये तीस अगर होगा तो सौ होगा, और ये क्या बचेगा, अस्सी बचेगा। तो मतलब ये दोनों क्या होंगे, अस्सी होंगे। तो ये भी क्या है, क्या है ये, है ना, बराबर होंगे ना, ये ए और बी बराबर है ना। यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हो नीचे कोण ए बराबर कोण बी। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो इस तरह से ये त्रिभुज क्या होंगे, दोनों सर्वांगसम होंगे। इनका एक एग्जाम्पल देखो तो समझ में आएगा, इसमें आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, मैंने बहुत कुछ बता दिया। एक उदाहरण देखो सवाल का तो समझ में आएगा। देखो देखिए आपकी किताब का सवाल है, ध्यान से देखना। हाँ, Class 7th की एन सी ई आर टी book का ये पेज नंबर एक सौ सत्तावन पर एक एग्जाम्पल दिया है, उसी की तर्ज पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। ध्यान से देखो, एक सौ सत्तावन नंबर पेज है, कक्षा सात की एन सी ई आर टी math है। साथियों अभी हमने बताया था क्लास नाइन्थ ना, वो थोड़ा मिस्टेक थी क्योंकि नाइन्थ वाला मैथ भी इस समय चल रहा है, ये सेवन्थ वाली मैथ आप देख रहे हो, ठीक है। तो भैया इसको हल कैसे करेंगे, कह रहा है कि नीचे दिए गए चित्र में ए एस ए सर्वांग समता प्रतिबंध का उपयोग कर करके ये निष्कर्ष निकालो कि ये त्रिभुज ए ओ सी और ये बी ओ डी दोनों सर्वांगसम हैं। तो कैसे लिखोगे, कैसे निष्कर्ष निकालोगे, मतलब कहने का ये सिद्ध करो कि ये दोनों त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम है। तो चलो लिखो फटाफट, जल्दी से लिख लो। दो त्रिभुजों, ऐसे आपके बुक में भी होगा, देखो चाहे लिखो, दो त्रिभुजों, दो त्रिभुजों कौन कौन सा है, त्रिभुज ए ओ सी और त्रिभुज बी ओ डी। दो त्रिभुजों, त्रिभुज ए ओ सी और त्रिभुज बी ओ डी में, देखो हम नहीं लिख रहे हैं जो चीज वो भी आप लिखो, ठीक है। मैंने बोला दो त्रिभुजों, तो यहाँ पे आप त्रिभुजों में लिख दो भैया, ये भी लिख दे रहा हूं, लो। दो त्रिभुजों, त्रिभुज ए ओ सी और बी ओ डी में कोण सी बराबर क्या है, कोण डी, बोलो है कि नहीं, कोण सी बराबर कोण डी ये दिया गया है, ब्रैकेट में लिख लो सत्तर अंश, दिया गया कि नहीं दिया गया है, सी डी दोनों सत्तर है ना, है ना। संगत कोण है कि नहीं है, क्या है बताना, कमेंट करके बताना, संगत कोण है, एकांतर कोण है, किस प्रकार के कोण है ये। आगे चलो, ये तो दिया है, इसके अलावा इसमें और भी कुछ दिया है, वो क्या दिया है, कोण ए ओ सी बराबर कोण बी ओ डी भी दिया है, कोण ए ओ सी बराबर कोण बी ओ डी भी दिया है, लिखो कोण ए ओ सी बराबर कोण बी ओ डी भी क्या है, दिया है। ब्रैकेट में लिख लो तीस अंश, या फिर ऐसे बराबर लिख लो तीस अंश। कहाँ दिया है ये देखो तीस अंश दिया है, जैसे ए ओ सी है उसी तरह से बी ओ डी भी है। अगर ये तीस है तो भैया इधर साइड भी ये भी क्या होगा, तीस ही होगा। यहाँ पर ब्रैकेट में लिख लो ये शीर्षाभिमुख कोण है, क्या है, शीर्षाभिमुख कोण। हो गया इतना, इतना कर लिए। अब हमें इसमें एक बहुत बड़ा काम करना है, वो क्या करना है, हमें कोण ए निकालना है। अगर कोण ए निकल जाएगा तो कोण बी भी आ जाएगा। तो भैया अगर कोण ए आ गया, कोण बी आ गया, मतलब कोई भी त्रिभुज ले लो, इसमें ही ले लो, कोण ए का मान भी पता हो गया, सी का भी मान पता हो गया, तो क्या होगा, इसकी जो संगत भुजा है ए सी वो भी दूसरे के बी डी के बराबर है, तो सर्वांगसम हो गया ना, हो गया ना। तो इसे हमें निकालना है, यहाँ साइड हम करेंगे। देखो यहाँ पर हम लिखेंगे कोण ए बराबर, हम सभी जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है, होता है ना भैया, होता है ना। तो क्या करेंगे, हमें दो कोण दिया है, देखो ओ दिया है, सी दिया है, तो हमें ए निकालना है, तो हम एक सौ अस्सी से इसको जोड़ के घटा देंगे, तो एक सौ अस्सी धन क्या हो जाएगा, ये सत्तर धन नहीं यार घटाएंगे तभी तो आएगा ना अगला, ये इस तरह से आपका ये हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस हंड्रेड बराबर अस्सी, मतलब आप समझ गए कितना आ गया अस्सी। यानी हम ये कह सकते हैं कि हमारा ये कोण क्या हो गया, अस्सी डिग्री हो गया। अब आप नीचे लिख सकते हो, क्या लिखोगे, नीचे लिखो। इसी प्रकार से आप दूसरा वाला भी निकाल सकते हो, ब्रैकेट में चाहे लिख लो त्रिभुज के गुणधर्म का प्रयोग करते हुए। नीचे अब अगला वाला भी कर लेना। इसी प्रकार इसी प्रकार कोण बी बराबर उसको भी निकाल लो भाई, कोण बी बराबर इसको भी ऐसे निकाल लो, एक सौ अस्सी माइनस ये जोड़ दो सत्तर और ये तीस, वो भी अस्सी कितना आएगा, अस्सी आ जाएगा। कोण बी बराबर अस्सी आ जाएगा, इसको कर लेना। इसी प्रकार कोण बी भी आ जाएगा अस्सी। फिर नीचे क्या लिखोगे, नीचे लिख दो अतः अतः यहां पर नीचे ये भी लिख लो, कोण ए बराबर कोण बी हो गया। देखो आपके बुक में भी बस ऐसा ही दिया गया है, बिल्कुल हो गया। आप लिखो, इतना दिया है ना। अतः हमारे पास कोण सी बराबर कोण बी है और कोण ए बराबर कोण बी है। और एक चीज है वो क्या है, ए सी बराबर बी डी है, संगत भुजाएं भी तो बराबर दी गई हैं भैया। तो यहाँ पे नीचे उस वहीं लिख लो, नीचे लिख लो ए बी बराबर बी डी, आगे लिख लो संगत भुजाएं हैं, ठीक है। अब नीचे लिखो अतः हमारे पास कोण सी बराबर कोण डी, कोण ए बराबर कोण बी, भुजा ए बी बराबर भुजा बी डी। सिद्ध हुआ कि ये दोनों त्रिभुज, त्रिभुज ए ओ सी और त्रिभुज बी ओ डी सर्वांगसम है। समझ में आया ना, लिख लो बस, हो गया ऐसे। इसको आप अपने आप से बना के भी लिख सकते हो, बस आपको केवल तरीका पता होना चाहिए कैसे करोगे। तो फिलहाल आपका ये जो है इतना टॉपिक यहाँ पर खत्म होता है, इसके आगे भी अभी आपको बहुत कुछ पढ़ना है। तो स्टूडेंट Class 7th के एनसीईआरटी मैथ का आपका ये चैप्टर सात खत्म होने वाला है, जिसका नाम था त्रिभुजों की सर्वांगसमता। इसमें एक टॉपिक और बचा है, समकोण त्रिभुज की सर्वांगसमता। ये तन्हा बैठकर न देख यूं हाथों की लकीर अपनी, उठ बांध कमर और लिख दे खुद तकदीर अपनी। तकदीर भगवान नहीं बनाता है, आज के ज़माने में तकदीर इंसानों के कर्मों के द्वारा बनती है। अगर आप अच्छा काम करोगे, मेहनत करोगे तो सब कुछ मिलेगा, आपकी तकदीर बहुत अच्छी होगी। कुछ काम नहीं करोगे, गधा बने रहोगे, खच्चर टाइप के, आल्फी तन बन के बैठे रहोगे तो कहोगे हमारी किस्मत ही खराब है। तो भैया किस्मत मत खराब करो, मेहनत करना शुरू कर दो। सर्वांग समता के साथ आज ये चैप्टर एंड हो जाएगा, उसके बाद आपका नेक्स्ट चैप्टर शुरू होगा। बहुत ही ध्यान से देखो। पहले सबसे बड़ी बात इसमें है समकोण त्रिभुज। समकोण मत मीन्स होता है right angle. Right angle means ninety degree का कोण जो बनाता है वो समकोण कहलाता है। यानी कि जब दो रेखाएं एक दूसरे को लंबवत प्रतिच्छेद करती हैं तो वहां पे जो कोण बनता है वो नब्बे अंश का बनता है, इसी को समकोण कहा जाता है। इसकी क्या है प्रतिबंध, यहाँ पे ध्यान से पढ़ लो, सामने लिखा है। यदि किसी त्रिभुज का कर्ण, कर्ण मतलब सबसे बड़ी भुजा, इसमें अगर बात करें तो ये है, और एक भुजा, एक भुजा का मीन्स आधार और लंब में से कोई भी एक भुजा दूसरे संगत त्रिभुज के कर्ण, मतलब दूसरे समकोण त्रिभुज के, क्योंकि समकोण समकोण के बीच होगा ये, ऐसा नहीं कि समकोण त्रिभुज है तो वो सम समबाहु या विषमबाहु के क्या हो जाए, वो सर्वांगसम हो जाए, नहीं, मैंने तो, तो कुछ गलत बोला। यानी समकोण त्रिभुज है तो वो न्यून कोण या अधिक कोण त्रिभुज के सर्वांगसम नहीं होगा। यहाँ कोण वाली बात है तो कोण से तुलना करेंगे, ऐसा नहीं कि समकोण की हम समबाहु से तुलना करेंगे, तब तो अलग हो गया, वो दूसरे मतलब बिरादरी के हो गए, ठीक है, ऐसे समझ लो। बाकी अगर समकोण त्रिभुज की बात करें तो यहाँ पर आप इसकी तुलना न्यून कोण या अधिक कोण से नहीं करोगे। समकोण त्रिभुज की जो सर्वांग समता है वो समकोण त्रिभुज से ही नापी जाती है, जैसे मैंने शुरू में बताया था आपको स्टार्टिंग में ना। तो दूसरे समकोण त्रिभुज के कर्ण और एक भुजा के बराबर अगर होती है तो ये त्रिभुज सर्वांगसम कहलाते हैं। बात समझ में आई ना? इसको नोट कर लो, जिनको भी लिखना है फटाफट लिख लो। जो अभी आपने पढ़ा इसको बोलते हैं आर एच एस सर्वांगसमता प्रतिबंध। क्या बोलते हैं? आर एच एस सर्वांगसमता प्रतिबंध, जिसे इंग्लिश में राइट एंगल हाइपोटेंस साइड, मतलब आप समझ गए, समकोण कर्ण भुजा प्रतिबंध, यानी इसकी सर्वांगसमता का प्रतिबंध। जैसे आपने पढ़ा था अभी तक एस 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 सर्वांगसमता प्रतिबंध, ए एस ए सर्वांगसमता प्रतिबंध, मतलब साइड एंगल साइड सर्वांगसमता प्रतिबंध, उसी तरह से ये भी इसमें से एक अलग प्रकार का है, ठीक है। इसका भी एक अपना प्रतिबंध होता है जो मैंने दिखा दिया। अब इस पे कुछ सवाल आप देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। समझने की कोशिश करना, थोड़ा हार्ड लग रहा होगा ये। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना, जिससे कि आपको हर एक क्लास मिल सके। ये अभ्यास प्रश्न है, बहुत ही ध्यान से देखो ईमानदारी से। क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने लिखा गया है, यहाँ पे दो सवाल हैं, दोनों बहुत ध्यान से देखना। देखो इनकी डिटेल इधर साइड लिखी गई है बच्चा लोग, ठीक है। ये फर्स्ट है, वो क्या है, सेकंड है। त्रिभुज ए बी सी के लिए इधर साइड में है और इधर है त्रिभुज पी क्यू आर के लिए, ठीक है। ध्यान से देखो, इनमें आपको प्रतिबंध बताने हैं और इनको हल करना है कैसे कि ये सर्वांगसम है, कंडीशन क्या है आपको बताना होगा। क्वेश्चन पढ़ो। कह रहा त्रिभुजों के युग्मों के कुछ भागों के माप दिए गए हैं। त्रिभुजों के युग्मों के कुछ भागों के माप दिए गए हैं। युग्म मतलब जोड़ा।
आर एच एस सर्वांगसमता प्रतिबंध का प्रयोग करते हुए, आर एच एस सर्वांगसमता प्रतिबंध का प्रयोग करते हुए बताइए क्या यह त्रिभुज युग्म सर्वांगसम है या नहीं है। सर्वांगसम त्रिभुजों की स्थिति में उत्तर का सांकेतिक रूप भी लिखिए। अगर ये सर्वांगसम है तो उत्तर का सांकेतिक रूप भी लिखो। देखो ये सर्वांगसम क्यों है, क्योंकि इसमें जो कोण P है वो कोण Q के क्या है, और सॉरी B के क्या है, बराबर है एक प्रकार से। ये भी नब्बे, वो भी क्या है, नब्बे है, है ना, बराबर है ना। तो आप क्या लिखोगे इसमें, लिखो यहाँ हाल में लिखो, क्या लिखोगे यहाँ लिखो, कोण P बराबर कोण B, बोलो कोण P equal कोण B है ना। अरे जी यहाँ दिख तो रहा है ना, लिख लो। इसके अलावा कर्ण ए सी जो है बच्चा वो कर्ण क्यू आर के बराबर है। चाहे देखो कर्ण ए सी आठ सेंटीमीटर है ना, और क्यू आर के बराबर है। क्यू आर देखो आठ है कि नहीं है, बोलो है कि नहीं, देखो क्यू आर आठ है ना, ए सी आठ है ना, मतलब ये चीज जो है बच्चा लोग, ये चीज जो है ये बराबर है आपस में, है ना बराबर। इसकी त्रिभुज की डिटेल यहाँ लिखी है और इसकी यहाँ लिखी है ऊपर, है ना। तो यहाँ पे आप लिखो A C equal Q R, इतना ठीक है। और अभी इतने पे ही नहीं रुका, भुजा ए बी जो है ये बी, ए बी कितना है यहाँ पे देखो तो तीन है ना, तीन है, ये भी बराबर है, किसके बराबर है, ए बी जो है वो पी आर के बराबर है, किसके बराबर है, पी आर के बराबर है। अब पी आर कहाँ है यहाँ, पी आर ये है ना बराबर, यहाँ पे आप लिखो ए बी क्या है, पी आर, लिख दिया इसको। यानी यहां पर अगर आप ध्यान दो तो पहला नंबर तो इनके कर्ण जो है आपस में बराबर हैं, दोनों का कर्ण बराबर है, कोण बराबर है और एक भुजा भी बराबर है, है ना बराबर। तो हमने आपको बताया था इस प्रकार के त्रिभुज क्या होते हैं, ये सर्वांगसम होते हैं, आर एच एस प्रतिबंध का पालन करते हैं। आप यहाँ लिख सकते हो नीचे, अतः त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम पी क्यू आर, हो गया ना। या फिर चाहे ऐसे लिख देना, अतः आर एच एस सर्वांगसमता प्रतिबंध के अंतर्गत, हाँ कोष्टक में लिख दो आर एच एस सर्वांगसमता प्रतिबंध के अंतर्गत ये त्रिभुज क्या है, सर्वांगसम है। बात समझ गए ना। इस तरह से इसमें एक और भी है, उसको आप खुद से कर लेना। हमने दो की तुलना किया इधर बस, अभी उधर साइड देखो एक और बचा है, एक जोड़ा ना पी क्यू आर की साइड में, तो इसको आप लोग कर लेना। हाँ इसमें देखो दो सवाल दिए गए हैं, मैंने सिर्फ ऊपर वाला हल किया, नीचे वाला नहीं किया है, ठीक है, नीचे वाला मैंने नहीं हल किया। अगर क्यू आर उसमें भी देखोगे बच्चा या फिर पी आर देखोगे तो मतलब वही पड़ेगा आपका, ठीक है, देख लेना आप, कर लेना। अगर कोई कंफ्यूजन है तो बता देना निसंकोच। दोनों त्रिभुज अलग अलग बने हुए हैं, इनको लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। मैं आगे से हट चुका हूँ, वीडियो को रोक करके फटाफट करो, जल्दी करो, देर मत करो, बहुत जल्दी करो।
तो ये सातवां चैप्टर पूरा एंड होता है यहीं पर। इसके बाद आठवां चैप्टर आपका स्टार्ट होगा exercise eight point one class seventh की एनसीईआरटी मैथ में, जिसका नाम है राशियों की तुलना करना। में आप देखेंगे एक नया चैप्टर बड़ा ही महत्वपूर्ण है जिसका नाम है अनुपात। एक प्रकार से आप समझ लो, आप अनुपात का पूरा कंसेप्ट आज गहराई के साथ सीखोगे। सबसे पहले हम बात करते हैं what is ratio. अनुपात को इंग्लिश में रेशियो कहा जाता है, आपने सुना होगा बहुत जगह है ना, R A T I O लिख देना इसमें, ये हो जाएगा रेशियो। देखिए इसका मैं एक एग्जांपल दिखाता हूं कि अनुपात होता क्या है। जैसे अगर एक ट्रेन की चाल पचास किलोमीटर प्रति घंटे है, मान लो ये क्या है पचास किलोमीटर प्रति घंटे, मतलब ये वही जुगजुग अड्डा वाली ट्रेन है, मतलब पैसेंजर है, है ना। वह दो सौ किलोमीटर की दूरी दो घंटे में तय करती है। मान लो फैजाबाद प्रयाग पैसेंजर है भैया इलाहाबाद वाली, और ये प्रतापगढ़ तक दो घंटे में जा रही है आराम से रोते गाते, है ना। फिर आगे वहीं एक दूसरी ट्रेन आ जाती है, मनवर संगम मान लो एक्सप्रेस है जो, उसकी चाल सौ किलोमीटर प्रति घंटे है, सौ किलोमीटर प्रति घंटे है, और वो सौ किलोमीटर की जो दूरी है एक ही घंटे में तय कर देती है, मतलब प्रतापगढ़ वो एक ही घंटे में पहुंच गई। अब अगर आपसे कोई पूछे कि इनकी चालों में अनुपात बताओ तो कैसे होगा, पता है आपको? देखो यहाँ पर काम समान हो रहा है, लगभग चीज़ें समान है, आपको अनुपात निकालना है ना। तो चालों में अनुपात बताना है। पहली ट्रेन का कितना है पचास है, दूसरी का कितना भैया सौ है, चाल ना दूसरी की कितनी है सौ है। तो यही होता है अनुपात। अब अगर आपसे कहा जाए कि इनकी चालों का अनुपात बताओ, तो ऐसा नहीं कि आप चाल का जोड़ा दूसरी वाली की यहाँ टाइम से लगा दोगे, पचास अनुपात एक कर दोगे। इस बात को याद रखना, मतलब वहां अगर चाल की बात हो रही है तो यहाँ भी जो अनुपात करोगे चाल के साथ ही उसको निकालोगे, समझ रहे हो ना। मतलब बैल बैल की जोड़ी लगेगी, बैल और भैंस की जोड़ी नहीं लग जाएगी। मतलब आप समझ रहे हो ना, हमारा कहने का मतलब आप समझ गए ना, ठीक ना। तो ये चीज होता है अनुपात। अगर इसमें आपसे पूछा जाए कि उनमें दोनों ट्रेनों द्वारा तय की गई दूरी का अनुपात बताओ, तो दूरी के अनुपात के लिए फिर आप ये सौ किलोमीटर की दूरी इसमें भी है इसमें भी है, तो आप हंड्रेड अनुपात हंड्रेड बताओगे। मतलब समझ गए ना। अगर कहा जाए कि दोनों ट्रेनों द्वारा कुल दूरी तय करने में लगे समय का अनुपात बताओ, तो इसमें दो है इसमें एक है, तो आप क्या करोगे, दो अनुपात एक बताओगे। अनुपात समझ गए ना क्या होता है अनुपात का मतलब। तो ये होता है अनुपात। इसकी कोई परिभाषा से मतलब नहीं, आप गूगल पर सर्च कर लेना, बहुत सारी परिभाषा मिल जाएंगी, लेकिन जीरो लेवल का बेसिक कॉन्सेप्ट यही है, अनुपात इसी को कहा जाता है। अब आप ये चीज सीख गए, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि बैल बैल की जोड़ी लगती है, बैल और भैंस की या फिर कोई दूसरे जानवर की जोड़ी आप नहीं बना सकते हो। मतलब आपने देखा होगा खेत जोतते हैं बैल, और अगर आप कोई दूसरा जानवर साथ में सेट कर दोगे तो चलेगा नहीं, भागेगा। आप लोग हो सकता है बैल की जोड़ी ना देखे हो ट्रैक्टर के ज़माने में, तो आप गूगल पे सर्च कर लेना फार्मर विथ ऑक्स, तो बैल की जोड़ी दिख जाएगी, कैसे कंधे पे वो रख के कैसे चलते हैं।
तो उसी तरह से मैंने एग्जाम्पल उसका इसलिए इसमें बताया कि आप मतलब दूसरी राशि की तुलना दूसरी राशि के साथ नहीं कर सकते हो। अनुपात का मतलब होता है तुलना करना, एक प्रकार से समझ लो। जैसे अगर हमने फाइव रेशियो टू लिखा है ना, तो इसका मतलब ये है कि पाँच बटे दो, समझ गए ना। इसका मतलब ये भी है कि पाँच को दो से भाग दिया जा रहा है। इन सभी कहानी का मतलब एक है, चाहे ये बोलो चाहे ये बोलो चाहे ये बोलो, समझ गए ना। तो ये होता अनुपात। हाँ एक बात और, जैसे मैंने वहां पर अभी बताया, फिर मैं वही बात बता रहा हूं, बैल और भैंस की जोड़ी नहीं लगाओगे, हमेशा बैल बैल की लगाओगे। आप कह रहे होंगे ये बार बार क्या बोल रहा है इसको, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन में भी कुछ ऐसे ही है, क्वेश्चन में भी कुछ ऐसे ही है। कह रहा है इसका अनुपात ज्ञात कीजिए, एक्सरसाइज एट पॉइंट वन में है। देखो अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो ये रुपया में है, ये पैसा में है, मतलब वही बात हुई फिर जो मैं बोल रहा था। इनको पहले आप एक जैसे बदलोगे, एक राशि में करोगे तब आप अनुपात कर सकते हो, अलग अलग राशि में आप अनुपात नहीं कर सकते हो, समझ गए ना। तो क्या होता है, अब देखो इधर ये रुपया में है ना, आप जानते हो कि एक रुपया बराबर सौ पैसा होता है, सौ पैसा होता है। हाँ, तो पांच रुपया में कितना पैसा होगा बच्चा, पांच रुपया में पांच सौ पैसा होगा। हाँ चलो मान लो मैंने पी लिख दिया, ये समझ में आया। अब ये पांच सौ पैसा हो गया, ये कितना हो गया, पचास पैसा हो गया। अब आप लिख सकते हो अतः अभीष्ट अनुपात बराबर, अभीष्ट मतलब जानते हो शुद्ध सही, हाँ, अनुपात बराबर पांच सौ अनुपाते पचास। लेकिन ये पांच का जोड़ा पचास के साथ नहीं लगाओगे, नहीं तो फिर वही कहानी होगी जो मैं पहले बता चुका हूं। हाँ अब ये जितना सरल हो सकता है आप इनको कर लो, काट पीट लो। इस अनुपात का मतलब ये है बच्चा लोग, यहाँ देखो ध्यान से कि पाँच सौ को पचास से क्या हुआ जा रहा है, भाग दिया जा रहा है। अब भाग देने का ये मतलब नहीं कि काट के जीरो लिख दो एकदम से, जीरो नहीं होगा कभी भी एक तरफ, ठीक ना। बात समझने की कोशिश करना। यहाँ पे आप जीरो से जीरो काट दोगे, आप पाँच से इसको काटोगे तो दस आएगा, लेकिन नीचे भी एक आ रहा है ना, जीरो थोड़ी हो रहा है। तो इसका जो रेशियो हो जाएगा बच्चा लोग वो टेन रेशियो वन हो जाएगा। यही इसका उत्तर हो गया। आपकी एक्सरसाइज में दिया है class seventh N C E R T math में। अगर आप एन सी ई आर टी math का बुक ले लो बच्चा लोग, तो आप उसमें देखो एक्सरसाइज जो दिया गया है ये पेज नंबर एक सौ सड़सठ अड़सठ के पास है। कहाँ पे है, एक सौ अड़सठ उनहत्तर पे हो गया है। हाँ लिख लो जल्दी से, ये होता है अनुपात। जल्दी लिखो फटाफट, बहुत जल्दी करो। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन करना भूलना नहीं। ये कुछ अभ्यास प्रश्न है, इनको आप खुद से करो, दिमाग लगाओ थोड़ा, दिमाग की बत्ती खोलो तभी कुछ समझ में आने वाला, वरना नहीं आएगा बच्चा, ठीक है। चलो ट्राई करो, गेट रेडी। देखो मैंने बताया था पहले इनको एक राशि में चेंज करोगे। जैसे ये पंद्रह के जी है ना, तो आप सभी जानते हो कि पंद्रह के जी में बच्चा लोग पंद्रह हजार ग्राम होगा। हम ग्राम में क्यों बदलेंगे, क्योंकि हमें जो दूसरी राशि है वो ग्राम में दी गई ऑलरेडी। तो इनका अगर हम अनुपात निकालेंगे तो हम जानते हैं ये पंद्रह हजार अनुपात कितना हो जाएगा, दो सौ दस। ये इसका उत्तर होगा। इसको आप कैलकुलेशन करोगे, सॉल्व करोगे तो जो भी आएगा वो हो सकता है ऐसे काट दो एक जीरो, पंद्रह सौ हो जाएगा। आप सात से काट सकते हो तो ये नहीं कटेगा, तीन से काटोगे तीन सते इक्कीस, ये कट जाएगा बच्चा, तीन पचे पंद्रह, पाँच सौ आ जाएगा। यानी फाइनल में आप कह सकते हो कि पाँच सौ अनुपाते सात इसका उत्तर होगा। इसी तरह से आप तीसरा करोगे, चौथा, पांचवा करोगे, मैं नहीं बताने वाला हूं, ठीक है। ये मत सोचना कि मैं सब छाप दूंगा और आप कर लोगे, थोड़ा सा हिंट्स दे दूंगा, उसको आप सुन लो इधर साइड में। जैसे कि नौ मीटर दिया है तो आप ये जान लो कि वन मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, ये चीज़ आप समझ लो, प्रयोग करना और करना। चौबीस घंटे दिया है, तीस दिन दिया है, तो एक दिन में क्या होता बच्चा, चौबीस घंटा होता है। हाँ, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं तो तीस दिन में कितने घंटे होंगे निकाल के करना। इधर मीटर सेंटीमीटर का हाल है, जो ऊपर है वही है, इनको भी करना। तो चलो फिर हम लोग आगे चलते हैं, बिल्कुल नहीं डरना, बस कोशिश करना, सब कुछ आ जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला देखो, जल्दी करो, इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो बहुत जल्दी। वीडियो को लाइक नहीं करे तो फटाफट कर दो जल्दी से। आप लोग इसे ध्यान से समझ लिए हो। अगला टॉपिक हम पढ़ेंगे परसेंटेज, जो कि आपके सामने दिख रहा है स्क्रीन पर। बड़ा ही महत्वपूर्ण और बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है परसेंटेज, जो कि आप लाइफ में हर जगह इसकी उम्मीद के साथ देखते हो कि इसका हमें काम लगेगा, और आपको काम भी लगता है। चाहे वो आप परीक्षा देते हो तो कोई मार्क्स पाते हो तो आपको अपने रिश्तेदारों में, दोस्तों में बताना पड़ता है कि कितना परसेंट मार्क्स मिला है, है ना। तो ये भी बताना पड़ता है। कोई एग्जाम होता है उसमें स्टूडेंट बैठते हैं तो ये भी देखा जाता है कितने प्रतिशत छात्रों ने परीक्षा दिया, कितने ने नहीं दिया, वगैरह वगैरह, काम लगता रहता है, है ना। जैसे आपने सुना होगा, कहा जाता है कि भारतीय रेलवे ने अपना किराया दस प्रतिशत बढ़ा दिया। अब प्रतिशत आपको कुछ पता ही नहीं, आम घास क्या होता है, तो आप कैसे जानोगे कितना प्रतिशत बढ़ा दिया। मान लेते हैं अभी आपने देखा हाल ही में यू पी बस परिवहन जो है, उत्तर प्रदेश पर्यटन वाले, यानी कि उत्तर प्रदेश परिवहन की बात करें, पर्यटन छोड़ दो अलग है, तो इन्होंने भी दस परसेंट लगभग किराया बढ़ाया था बस का किराया। तो इसका मतलब क्या आप जानते हो, अगर आप सौ किलोमीटर की दूरी का सौ रुपये दे रहे हो, या फिर कितनी भी दूरी हो, मान लो हजार किलोमीटर है, सौ रुपये किराया दे रहे थे, तो अगर दस प्रतिशत बढ़ गया तो कितना बढ़ा, कितना रुपया बढ़ा, आप ये बताओ। जहां आप पहले सौ देते थे, अगर दस प्रतिशत बढ़ा तो फिर आप कितना रुपया दोगे। अब ये आप तभी बता पाओगे जब आप प्रतिशत जानते हो, तब, नहीं तो नहीं बता पाओगे। तो इस मैथमेटिक्स को पढ़ने का ये उद्देश्य नहीं कि आप नौकरी पा जाओ बस, इसका पढ़ने का ये मतलब है कि आप अपनी दैनिक जीवन में भी इसका प्रयोग कर सकते हो, मतलब अच्छे से जिंदगी जी सकते हो पढ़े लिखे की तरह, है ना। चलिए बात करते हैं प्रतिशत होता क्या है। प्रतिशत जो ये शब्द आप बोल रहे हो अपने मुंह से, परसेंट, ये परसेंट इंग्लिश वाला, ये शब्द लैटिन भाषा के एक शब्द जिसका नाम है परसेंटम, परसेंटम से लिया गया है, जिसका अर्थ है प्रति एक सौ, प्रति एक सौ।
इसको ऐसे चिन्ह से डिनोट करते हैं, एक तिरछी लाइन ऊपर दो टी आंख बना देते हैं, बस इसी को क्या कहते हैं, प्रतिशत का चिन्ह बोलते हैं, प्रदर्शित किया जाता है, जिसका अर्थ है सौवां। सौवां का मतलब जानते हो, एक प्रतिशत का अर्थ है कि सौ में से एक। आप यहां से भी देख लो, आप छोटा मोटा जानकारी समझ लो। जैसा कि मैंने अगर आपसे कहा कि मान लो इस समय टमाटर सौ रुपया किलो है, कोई नई बात नहीं, अभी हुआ भी था, है ना। कितना रुपए किलो है? सौ रुपया। अब ये टमाटर मैं काहे बता रहा हूँ, क्योंकि इसका नाम सब कोई सुने होंगे, कुछ नया चीज़ बताऊँ तो हो सकता है आप नाम ही ना सुने हो, है ना। तो भैया सौ रुपया किलो है। अब आपसे ये कहा गया, न्यूज़पेपर में निकला कि अब टमाटर का मूल्य पाँच प्रतिशत बढ़ गया। बच्चा कितना बढ़ गया? पाँच प्रतिशत, क्योंकि चारों तरफ मारा मारी है, किसान खेती छोड़ छोड़ मजदूरी करने फैक्ट्रियों में भाग रहा है, क्योंकि किसानों के सारे ऑफर सिर्फ टीवी पे आ रहे हैं, पेपर में आ रहे हैं, उसके खेत तक नहीं पहुंच रहे हैं। हो भी रहा वर्तमान में यही हाल है, है ना। तो पाँच प्रतिशत टमाटर का मूल्य बढ़ गया। अब ये बताओ एक किलो टमाटर के लिए अब आप कितना रुपया पेमेंट करोगे, कितना रुपए करोगे? तो सिंपल सी बात है, अगर आपका प्रतिशत सौ पे निकल रहा है तो जितना प्रतिशत होगा उसका मतलब उतना रुपया होगा। यानी पाँच प्रतिशत बढ़ा मतलब एक किलो लोगे तो पाँच रुपया और देना पड़ेगा, तो एक सौ पाँच रुपया लगेगा। समझ गए ना? समझ गए? और खुदा ना खास्ता आज के चार साल बाद बात करेंगे ना, तो ये टमाटर का मूल्य बच्चा पाँच प्रतिशत नहीं है, पच्चीस प्रतिशत बढ़ जाएगा। कितना बढ़ जाएगा? पच्चीस प्रतिशत बढ़ जाएगा। तब ये बताओ आप आज के चार पाँच साल बाद आप एक किलो टमाटर का मूल्य फिर कितना रुपया पेमेंट करोगे? बोलो किसको पेमेंट करोगे? ये किसान को नहीं करोगे, बिचौलियों को करोगे, दलालों को करोगे, क्योंकि किसान तो अपनी कीमत पाता ही नहीं, वो तो जाके मंडियों में बेचाता है, है ना। कितना करोगे? तो मैंने बताया ना कि अगर सौ पे निकाल रहे हो तो जितना परसेंट है उतना ही उसका मान है, यानी पच्चीस रुपये आप और ज़्यादा पेमेंट करोगे तो एक सौ पच्चीस रुपये हो जाएगा। ये चीज़ आप समझ रहे हो कि नहीं? समझने की कोशिश करो, आप लोगों को भी समझना चाहिए, है ना। हाँ, ये तो सौ पे हो गया, लेकिन अगर यहीं पर बात कुछ और होती, यहीं पे बात हम कुछ और करें, वो क्या है कि जैसे मान लेते हैं हम कौन सा ऐसा चीज़ माने, आ, कौन सी ऐसी चीज़ माने जो कि महंगा हो। चलो मान लो, चलो हमने मान लिया आ, मिठाई, चलो मान लिया, ठीक है, हाँ मिठाई। अब बच्चा लोग आप ये ध्यान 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 से देखो, मिठाई की मतलब पानी नहीं आना चाहिए मुंह में, बस सुनो बस केवल, यहाँ खिलाई नहीं जाएगी, खाने को नहीं मिलेगी। मिठाई क्या है? दो सौ रुपये किलो है। अब मान लो ये कुछ भी है, छेना बर्फी लड्डू कुछ भी है, दो सौ रुपये किलो है। आपको पता है कि सेठ लोग अपने आप से जब मर्जी बढ़ा बढ़ा लेते हैं, है ना। इसमें जो कुछ होंगे अगर कोई तो नाराज मत होना, मतलब समझना।
अब मान लेते हैं कि वही पाँच ही प्रतिशत बढ़ता है। अब मिठाई मान लो लड्डू है, चलो इसका मूल्य पाँच प्रतिशत बढ़ गया। कितना बढ़ गया? पाँच प्रतिशत। तो ये बताओ अब जो दो सौ रुपये पहले आप पेमेंट करके खरीदते थे कितना रुपए करोगे? सोचो, पहले दो सौ रुपये आप पेमेंट करते थे, आपको एक किलो लड्डू मिल जाता था दो सौ रुपये में। अब बताओ कितना रुपए पेमेंट करोगे? यहाँ हकीकत पर मत जाना, केवल क्वेश्चन पे आना। ये नहीं कहो कि भैया लड्डू तो इतने में होता ही नहीं, मैं नहीं बताऊंगा, मतलब कुछ भी हो, कितना करोगे सोचो। हमने आपको बताया था कि अगर सौ पर प्रतिशत निकालते हैं तो जितना प्रतिशत होता है उसका मान उतना ही रुपया में रियल में भी आ जाता है। जैसे टमाटर वाला देखा था, सौ का पाँच प्रतिशत पाँच रुपये ही हो गया था, लेकिन यहाँ दो सौ है तो दो सौ है तो क्या होगा? आप जानते हो सभी कि दो सौ को आप सौ प्लस सौ लिख सकते हो। इतना दिमाग भगवान ने सबको दिया है, हाँ, किसी ने रखा है किसी ने फेंक दिया, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो हर सौ पे पाँच रुपये बढ़ा है, बढ़ा है ना, इस पे भी पाँच बढ़ा, इस पे भी पाँच बढ़ा, यानी कुल मिलाकर के दो सौ पे कितना रुपये बढ़ा? दस रुपया बढ़ा है। कितना बढ़ा है? दस रुपये बढ़ा है। तो जो लड्डू आप पहले दो सौ रुपये में लेते थे तो डियर बच्चा लोग आप फिर दो सौ दस रुपया दोगे। कितना दोगे? दो सौ दस रुपये। आज पश्चिम बंगाल कौन सा भैया था? नहीं, कोलकाता है ना, पश्चिम बंगाल और कोलकाता आप लोग जानते होंगे, संबंधित है, है ना। वहीं से चौबीस परगना से एक कॉल आया था, जिनका नाम कुछ अजीब सा था, मुझे याद नहीं है। उन्होंने कहा था कि आज सर मैं कुछ सामान लेने गया था दुकान पे और वो तीन सौ रुपये किलो दे रहे थे और मुझे दो सौ ग्राम लेना था, मैंने लिया। उसके बाद मैं हिसाब ही नहीं जोड़ पा रहा था, आधा घंटे तक मैं सोचता रहा। दुकान वाले ने पूछा बताओ कितना रुपया हुआ। उसके बाद उन्होंने भाई को फ़ोन किया तो वो बताया इतना रुपया हुआ, और वो इतना परेशान हो गए, शर्मा गए कि वो मैथ सीखने के लिए यूट्यूब पे सर्च करने लगे और फिर उन्होंने नंबर पाया और फ़ोन किया। तो मैंने उनको क्लास दिया आपके ये जीरो लेवल वाली। उसके बाद अब वो लग गए हैं सीखने में। मतलब मैथ ये हमारी क्लास का मतलब ये नहीं कि आप पढ़ के इसकी नौकरी पा जाओ, बस पढ़ाई कर लो। इसका मतलब अगर आप कुछ भी नहीं करते हो फिर भी आप शान से ज़िंदगी जी सकते हो पढ़े लिखे की तरह। इतना तो मैथ आनी ही चाहिए। इसके बाद आगे आप देखोगे, चलो शुरू करते हैं। ये अगला पार्ट है, तो इसका अगला पार्ट जरूर देखना, ठीक है, जरूर देखना। इसमें भी हम बिना किसी सूत्र, बिना किसी किताबी ज्ञान को आपको परसेंटेज निकालना बता रहे हैं। देखो इसमें क्या है बच्चा लोग, दो सौ पचास का छह प्रतिशत निकालना है। क्या करना है? दो सौ पचास का छह परसेंट। अब हमें क्या करना है, हमें ये नहीं पता कि ये दो सौ पचास वाला मतलब क्या है। हमें इतना पता है कि छह प्रतिशत का मतलब है सौ में से छह रुपया, है ना, बस इतना ही पता है। तो हम क्या करेंगे, इनको सौ के रूप में तोड़ेंगे। सौ धन सौ और धन क्या लिखेंगे, पचास। बताओ लिख सकते हैं कि नहीं?
दो सौ पचास को हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं ना, इसमें तो हम कोई सूत्र कोई मैथ का जादू नहीं लगा रहे हैं। हाँ, तो छः प्रतिशत का मतलब हम जानते हैं कि सौ पर छः प्रतिशत का मतलब छः रुपया, तो इस पर भी कितना छः रुपया। तो बच्चा लोग आप ये भी जानते हो कि जो सौ है उसी का छोटा बेटा पचास भी है, उसका आधा रहता है ना। तो अगर इसका छः है तो ये क्या होगा, तीन रुपया होगा, आधा ही होगा ना। तो यानी इसका टोटल फाइनल में मान कितना हो जाएगा, छः छः बारह तीन कितना हो जाएगा, अठारह रुपया। समझ गए ना, यानी कि दो सौ पचास का छः प्रतिशत कितना होगा, अठारह होगा। बिना किसी सूत्र के मैंने निकाल दिया। अब मैं तरीका बताता हूँ मैथ वाला जिससे इसको वास्तव में किया जाता है, क्योंकि अगर बड़ी बड़ी गिनती आएगी तो आप ऐसे इसको सौ सौ में तोड़ोगे तो आपको लोग बुद्धू और पागल और दीवाना सब बोलेंगे, है ना। तो देखो इधर साइड में कैसे होता है। दो सौ पचास का क्या करना है, छः प्रतिशत। देखो यार इसमें क्या करते हैं ना, दो सौ पचास का का मतलब होता है गुणा का चिन्ह लगाओगे छः, और परसेंटेज का चिन्ह जब हटाते हैं तो हमेशा सौ से भाग लगा देते हैं। तो इसमें क्या करेंगे, ये सौ से भाग कर देंगे, बस इसी को हल कर लो, आ जाएगा अठारह। अगर सही है तो, नहीं सही है तो कुछ और आएगा, फिर ये गलत है, लेकिन सही जो भी है आएगा वही एक ही उत्तर आएगा। एक जीरो से एक जीरो कट गया, हाँ, दो से काट दो, दो तीन छः, दो से इसको काट दो, दो पंचे दस, पाँच से ऊपर वाला काट दो, पचम पच्चीस, हाँ हाँ सही बात है। देखो पाँच तीन पंद्रह आया ना बच्चा लोग, पंद्रह आया ना, यानी जो मैंने पहले जोड़ा था वो गलत जोड़ा था। कितना आया, पंद्रह ना। देखो सब ठीक है, कहीं कुछ गलत नहीं है, लेकिन थोड़ा सा मिस्टेक है जो कि उसके लिए सॉरी, आप लोग भी देखा करो। छः छः बारह तीन पंद्रह कितना होगा, पंद्रह होगा ना। यहाँ पे मैंने अठारह लिखा था, ये मिस्टेक था। यानी दोनों तरीका लगाने से आपको हकीकत पता चल गई ना कैसे क्या हुआ, मालूम हो गया ना। कितना आया, फिफ्टीन। यानी इस तरह से आप कर सकते हो, दोनों रूल में वही एक ही आंसर आना चाहिए, अलग अलग नहीं आएगा। हाँ अलग अलग बिल्कुल नहीं आएगा, ये मत टेंशन लेना कि अलग हो जाएगा वहाँ कुछ और आएगा, दोनों में एक ही आएगा। लेकिन क्लास को पूरा एंड तक देखना। देखो इंसान हम भी हैं, इंसान आप भी हैं, थोड़ी बहुत त्रुटि सबसे हो जाती है। अगर आपको कहीं भी थोड़ी त्रुटि नजर आती है तो आप हमें जरूर सूचित करें, लेकिन हमारी क्लास में कोशिश ये रहती है कि एकदम त्रुटि कहीं भी गलत कुछ भी ना हो। देखो कहीं अगर थोड़ा सा होता है तो आप दो मिनट आगे देखोगे तो कहीं ना कहीं उसका पकड़ मिल जाता है, है ना। तो तीन सौ का दस प्रतिशत आप निकाल के बताना, ये तरीका भी लगा लेना, ये तरीका और ये तरीका भी निकाल के बता देना, इसका भी बता देना, कमेंट करना अगर आप YouTube पे देख रहे हो तो। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल हैं, बड़े प्यारे सवाल हैं, बस आप इनको देखते जाओ ऐसे। आगे देखो ध्यान से क्या कहता है, चेंज इनटू परसेंटेज, इसको हमें प्रतिशत में बदलना है। तो कैसे बदलोगे, बहुत ही ध्यान से देखो, प्यार से देखो क्या कहता है। इसको परसेंटेज में चेंजिंग कैसे करोगे, जैसे अभी तक आप सीखते आए हो कुछ वैसे ही करोगे। तो प्रतिशत में बदलने के लिए एक बात याद रखना, सिर्फ कान खोल के सुन लो, सिर्फ और सिर्फ एक बात याद रखना कि किसी भी संख्या को अगर हमें प्रतिशत में बदलना है, इसका मतलब हमें उसके साथ प्रतिशत का चिन्ह लटकाना है। हाँ, मतलब जो कि पहले नहीं लगा है।
तो उसके लिए हम हमेशा क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीपल कर देंगे, सौ का गुणा कर देंगे। यही को याद रखना, बाकी सब भूल जाना। सौ से गुणा कर दो बस। जैसे पाँच को अगर आपको प्रतिशत में बदलना है तो आप क्या करोगे, फाइव इंटू हंड्रेड करोगे तो इसका उत्तर आ जाएगा पाँच सौ प्रतिशत। बिल्कुल घबराना नहीं, ये पाँच सौ प्रतिशत कहाँ से आ गया, अब तक तो मैंने सौ प्रतिशत तक ही सुना था, लेकिन ये सौ के ऊपर काहे जा रहा है। देखो मैं इसमें सबसे बड़ी बात आपको बता दूं, पाँच का मतलब है बच्चा लोग पाँच बटा एक, पाँच बटा एक है ना, जो कि एक क्या है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन या विषम भिन्न या अनुचित भिन्न बोले है। अगर इस तरह की कहीं भी भिन्नें आती हैं जो इम्प्रॉपर होती हैं, या फिर इन्हें आप मिश्र फ्रैक्शन भी बोल सकते हो, क्योंकि भाग करोगे तो मिश्र फ्रैक्शन के रूप में आएगा, तो इनका परसेंटेज हमेशा सौ से ज़्यादा होगा। इस बात को याद रखना। इनका जो उत्तर आएगा वो क्या होगा, हमेशा सौ से ज़्यादा होगा, सौ प्रतिशत से ज़्यादा होगा। लेकिन अगर यही बदल जाए, मतलब प्रॉपर फ्रैक्शन रहेगा, तो उसका परसेंटेज सौ से नीचे आएगा, निन्यानवे, अट्ठानवे या कुछ भी जो भी आएगा समथिंग। ये बात समझ गए ना। जैसे इसी में मैं एक और भी आपको क्लियर करे देता हूं जब लगा हूं तो देख लो। जैसे मैंने लिखा one upon two, one upon two है ना, इसको परसेंटेज में बदलना है। This is a proper fraction, ये उचित भिन्न है। अब कुछ लोगों के दिमाग में ये बत्ती जल रही होगी कि ये उचित अनुचित भिन्न क्या है, इसको तो मैं जानता ही नहीं हूं। तो बच्चा लोग आप कक्षा छः में अगर पढ़े होंगे तो आपको पढ़ाया गया था, एक बार फिर से मैं बता दे रहा हूं, जिस भिन्न का अंश छोटा होता है हर बड़ा होता है, मतलब खोपड़ी छोटी होती है और एक प्रकार से ऐसे मान लो थोड़ा अड़बड़ लगेगा सुनने में, रहने तो नहीं बोलूंगा, यानी ये इतना ही समझ लो आप साधारण तरीके से। ऊपर वाली गिनती छोटी हो नीचे वाली बड़ी हो तो उचित भिन्न होती है। क्या होती है? उचित भिन्न होती है, मतलब प्रॉपर फ्रैक्शन होती है बस। तो इसमें देखो ऊपर वाली गिनती छोटी नीचे वाली बड़ी है तो क्या है, ये उचित भिन्न है। इसको अगर प्रतिशत में आप बदलोगे, हंड्रेड से मल्टीपल करोगे तो इसका उत्तर आएगा पचास प्रतिशत। मैंने अभी अभी बताया था, जब हम किसी भी अनुचित भिन्न को प्रतिशत में बदलेंगे तो हमेशा उसका उत्तर सौ प्रतिशत से ज्यादा आएगा। बस अगला बढ़ते हैं, ये भी एक उचित भिन्न है। क्या है ये? प्रॉपर फ्रैक्शन है। इसको अगर परसेंटेज में चेंजिंग करोगे बच्चा लोग तो हंड्रेड से क्या आएगा, उत्तर इसका कम ही आएगा, और प्रतिशत में बदलने के लिए हमेशा सौ से गुणा करोगे तो इसका उत्तर कितना आएगा, पाँच से काट दो, पाँच दूना दस, बीस तीन या साठ, मतलब साठ प्रतिशत आएगा। है ना कितना आसान मजेदार। तो फिर काहे को देर, इन सबको फटाफट करके बता दो जल्दी से। कुछ लोगों के दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि ये कौन सी भिन्न है, ये भी तो लग तो उचित भिन्न रही है, लेकिन अभी ये कट पीट सकता है तो काट पीट दो, कैलकुलेशन कर लो। हाँ दुई तो कटेगा ना, दो चौक आठ, तो कौन सी बुराई है, फिर तो उसी रूप में आ रही ना। कर लो फटाफट इनको। ये हो गया आपका प्रतिशत में बदलना, कैसे बदलते हैं। अगली क्लास में हम देखेंगे प्रतिशत अगर लगा है तो कैसे हटाते हैं।
देखो ये क्या है, प्रतिशत से भिन्न में बदलना है। अब ये अलग है थोड़ा सा, इसको हम देखेंगे अगली क्लास में। अगली क्लास जरूर देखना, बिल्कुल नहीं छोड़ना, ठीक है, देखना जरूर। इसमें अब आप बहुत ही दमदार चीज पढ़ने वाले हो, प्रतिशत से भिन्न में बदलना, मतलब परसेंटेज वाली टोपी को हटाना है। कैसे हटाओगे जरा ध्यान से देखो। हमने अभी अभी पिछली क्लास में बताया था कि जब प्रतिशत लगाना होता है तो सौ से गुणा करते हैं और उसी के विपरीत अगर प्रतिशतता का चिन्ह हटाना है तो सौ से क्या करेंगे, भाग करेंगे। बस इसी को आप समझ लो, मान लो कि आप सीख गए। तो चलो भाग करके देखते हैं कितना सही कितना गलत, कितना है बात में दम। साठ प्रतिशत को अगर हमें भिन्न में बदलना है, साधारण दशमलव संख्या में बदलना है, तो इसको हम साठ बटे सौ करेंगे, मतलब सौ से भाग कर दिए तो प्रतिशत वाले बीमारी दूर हो गई। इसको आप कंप्लीटली सॉल्व करोगे बच्चा तो आप पाओगे दो तिहाई छः, दो पंचे दस, मतलब इसका जो साधारण भिन्न आएगा वो तीन बटा पाँच आएगा। कितना आएगा, तीन बटा पाँच। लिख लो फटाफट, जल्दी करो। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तीन सौ प्रतिशत क्या करना है, इसको भी क्या करना है, हल करना है, प्रतिशत का चिन्ह हटाना है, यानी हमें क्या करना है, हंड्रेड से भाग करना है। तो ये हो जाएगा तीन सौ बटे क्या हो जाएगा सौ, हाँ भाग कर लो, तीन आएगा। कितना आएगा, तीन। कोई भी गिनती अगर वो प्रतिशत में है उसमें से प्रतिशत हटाना हमेशा भाग करोगे। दोबारा से इसको फिर से प्रतिशत में बदलना है, बदल दो, साठ प्रतिशत आएगा। कैसे देखो, मैं रिवर्स करके दिखा दे रहा हूँ। तीन बटा पाँच को प्रतिशत में बदलना है ना, हमने बताया था कि सौ से गुणा कर दो बस। तो बच्चा सौ से गुणा कर दो, कट जाएगा, बीस तीन साठ आएगा, फिर से साठ परसेंट आ जाएगा। मतलब मैथ एक ऐसा सब्जेक्ट है ना कि उत्तर से आप प्रश्न ला सकते हो और प्रश्न से उत्तर ला सकते हो, लेकिन ऐसा हर जगह नहीं होता है। हाँ चलो, तो है ना मजेदार, आगे देखते चलो क्या क्या होता है। अभी बहुत ही मजेदार चीजें होने वाली हैं। सात सौ बीस प्रतिशत को क्या करोगे आप, हल कर लोगे जैसे मैंने बताया। इसका उत्तर कमेंट करके बताना, मैं नहीं बताने वाला हूं, अब एक अक्षर नहीं बताऊंगा। इसको भी कर लो, इसको भी कर लो, समझ गए ना। सौ में सब में हंड्रेड से भाग कर लो और उत्तर कमेंट कर दो फटाफट, जल्दी करो। इस वीडियो को लाइक नहीं करे हो तो जल्दी से कर दो, और वीडियो को लाइक करने के अलावा चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन प्रेस करना है। अगर आप यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख रहे हैं, क्योंकि प्रीमियम क्लास का कुछ वीडियो डेमो भी दिया जाता है यूट्यूब पे, तो ये मत सोचना जो लोग क्लास लिए हो कि ये तो सब हमें डेमो देख रहे हैं, अभी रियल वाला कब आएगा। तो भैया आप मूवी देख रहे हो, ट्रेलर नहीं है ये, ठीक है। लेकिन अगर आप इसे यूट्यूब पे देख रहे हो तो मान लो आप ट्रेलर में हो अभी, उसके लिए आप नंबर पे संपर्क करना तो पूरा देखना। ऊपर जो नंबर दिख रहा है बहुत जल्दी नोट करो इसको, फटाफट करो, आगे बढ़ते हैं फिर, जल्दी करो।
नहीं कर पाए तो वीडियो को रोक लो, तुरंत जल्दी रोको। हो गया। इसके बाद अगला सवाल देखेंगे नेक्स्ट क्लास में आप आना। और हाँ, जो लोग लिए हैं कोर्स वो पूरा देखें, उनको कहीं नहीं जाना, अभी बहुत कुछ पढ़ना है। देखो कह रहा कि यदि पचास गेंदों के बॉक्स में बीस गेंद काले हैं, बाकी सब लाल हैं, तो ये बताओ लाल गेंदों की संख्या कितने प्रतिशत है? लाल गेंदों की संख्या कितने प्रतिशत है? सोचो और बताओ, संख्या कितने प्रतिशत है, सोचो और बताओ। टोटल गेंद कितने हैं, कुल गेंद कितने हैं? कुल गेंद पचास हैं, जिसमें से कह रहा बीस गेंद काले हैं। कितने हैं काले गेंद? कितने हैं? बीस हैं। तो पूछ रहा है बाकी जो सब हैं वो लाल गेंद हैं। तो अगर हम देखें कि लाल गेंद को हम ललकी पेन से लिखें तो लाल गेंद कितने हैं, घटा लो तो तीस आएगा। कितना आएगा? तीस आएगा ना। लेकिन हमें क्या करना है, हमें परसेंटेज निकालना है। क्या करना है? परसेंटेज निकालना है। तो कैसे निकालेंगे परसेंटेज? देखो इसके लिए एक सूत्र जान लो। किसी भी चीज़ में अगर इस तरह का परसेंटेज निकालते हैं तो हम उस टोटल अमाउंट को पहले लिखते हैं जो है, जैसे तीस है, हाँ, उसके बाद उसको भाग देते हैं कुल अमाउंट कितना था, ठीक है, टोटल से। टोटल मतलब पचास, और उसके बाद उसको सौ से गुणा कर देते हैं, यही इसका उत्तर हो जाता है, यही इसका तरीका है। ठीक, गुड ना। देखो तो काट दो, पचास से काटोगे पचास दूना सौ और बीस तिहाइयाँ हो जाएगा साठ, यानी कि साठ प्रतिशत गेंद क्या है, लाल है। भाई वैसे भी हो ना क्यों, साठ प्रतिशत है, सीधी सी बात है। क्यों, आप ऐसे जान लो, बीस काला है, हाँ, तीस गेंद क्या है, लाल है, तो दस तो सोझे सोच ज्यादा हैं, है ना। तो ये आप लिख लो जल्दी से, जल्दी करो, इसको नोट करो। इस तरह का एक सवाल आप खुद से करना, मैं नहीं बताने वाला हूँ, जल्दी करो। सवाल बदल गया आपके अभ्यास के लिए, इसको भी हल करके बताना। अगर गेंदों को एक सौ बीस कर दिया जाए, उसमें से गेंद पचहत्तर काले हैं तो लाल गेंद कितने प्रतिशत होंगे, इसको भी बताना, खुद से करना, ट्राई करना जरूर करना, बिना ट्राई किए नहीं रहना। चलो आगे बढ़े, अगला। अब आपके दैनिक जीवन के काम का एक सवाल। आप लोग अक्सर पढ़ते होंगे, बच्चे पढ़ते हैं आपके, तो आप परसेंटेज निकालना चाहते होंगे कि कितना प्रतिशत नंबर पाया बच्चा, है ना। अक्सर आजकल तो ग्रेड चलने लगा, लेकिन फिर भी लोग परसेंटेज बिना निकाले नहीं रहते हैं। तो अगर कोई छात्र हाई स्कूल में पढ़ता है और यू पी बोर्ड से है तो इस समय लगभग छह सौ नंबर का पूर्णांक होता है, और उसमें से अगर वो तीन सौ पचास नंबर हासिल करता है, मार्क्स पाता है, तो उस कितना प्रतिशत वो पाया है, इसको कैसे निकालोगे? इसके लिए एक फार्मूला याद रखना, हर जगह इस तरह के किसी भी सवाल में percentage marks equal obtained marks, यानी कि प्राप्तांक। प्राप्तांक कितना है तीन सौ पचास, टोटल अमाउंट यानी कि टोटल मार्क्स जो है कितना है छह सौ, और इसको सौ से गुणा कर देना। बस यही आपका सबसे आसान तरीका है आपके सवाल करने का, है ना। कितना आसान है ना, बहुत आसान। कर लो, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, इसको आप काटोगे बच्चा लोग दो से, तो आप जानते हो कि दो एक कम दो और दो सते चौदह, हाँ यही तो होगा ना, दो एक कम दो और तो किसी से कटेगा नहीं, तीन से कटेगा क्या, कभी नहीं कटेगा। दो एक कम दो, दो सते चौदह, दो पंचे दस और ये दो तिहाई छः, यानी कि इतना आएगा एक सौ पचहत्तर बटा तीन आएगा। आप कहोगे ये कौन सा नंबर है, तो चलो इसको हम भाग करते हैं। एक सौ पचहत्तर को अगर हम तीन से भाग करेंगे, हम जानते हैं कि तीन पचे पंद्रह होता है, घटाने पर दो आएगा, आप पाँच उतार लोगे तो तीन सते कितना आएगा, इक्कीस। कितना आया, इक्कीस। लेकिन कुछ गड़बड़ हो रहा है क्या कहीं यहाँ पर? अगर आप ध्यान दो तो कुछ गड़बड़ हो रहा लग रहा है का? कुछ भी गड़बड़ नहीं, सब कुछ ठीक है, बस आगे देखते जाओ। कितना हो जाएगा ये, तीन सते इक्कीस, इसमें से घटाओगे तो आपका ये चार आएगा। आप जानते हो ऊपर आप डेसिमल ले जाओगे, जीरो उतारोगे तो तीन नवा सत्ताईस, और सॉरी डेसिमल नहीं बढ़ाओगे अभी, अभी डेसिमल नहीं बढ़ाओगे ना, क्या होगा अभी ये गड़बड़ कर रहे हो आप। तीन अठे चौबीस, आठ बार जाएगा, कितना जाएगा, आठ बार जाएगा, तो आपका ये चौबीस हो जाएगा, घटाओगे तो कितना आएगा, वन आएगा बच्चा, कितना आएगा, वन आएगा। हाँ अब आप डेसिमल ले जा सकते हो, यहाँ जीरो लिख सकते हो, तो तीन तरीक का नौ जाएगा, फिर एक आएगा, फिर आपका वही आएगा, यानी फिफ्टी एट पॉइंट कितना पाएगा, fifty eight point three three percentage marks वो बच्चा हासिल किया है। मतलब वो साठ प्रतिशत में थोड़ा लटक गया है। साठ प्रतिशत तब होता जब वो तीन सौ साठ नंबर पाता छह सौ में, तब वो साठ प्रतिशत पाता है ना, है ना काम का। लिख लो, जल्दी करो, फटाफट लिख लो, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये सारे बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट हैं, आप इनको याद रखना लाइफ में, कोई परीक्षा नहीं देना लेकिन ज़िंदगी में भी काम आने वाले हैं। अभी नहीं आएंगे तो आपके लड़के बच्चे होंगे जब तब काम आएंगे। इसमें देखो क्या करना है, दशमलव को प्रतिशत में बदलना है। कैसे? मैंने आपको सबसे पहले बता दिया था कि किसी भी संख्या, किसी भी गिनती को प्रतिशत में बदलने के लिए हमेशा क्या करोगे, सौ से गुणा करोगे। अगर प्रतिशत में है तो उसको प्रतिशत हटाने के लिए सौ से भाग करोगे। तो बच्चा लोग इसमें आप सौ से सिर्फ और सिर्फ गुणा करोगे, मल्टीपल करोगे हंड्रेड का, आपका आंसर आ जाएगा, आपके सामने दौड़ के आएगा। ये आपका सेवन फाइव जीरो जीरो ऐसे हो जाएगा। यहाँ पे दो अंक पर दशमलव है पीछे से, तो आप डिजिट पे दशमलव लगाओगे, इसका आंसर सेवेंटी फाइव आएगा। क्या आएगा, सेवेंटी फाइव परसेंटेज में आएगा। हाँ, क्योंकि परसेंटेज में ही पूछा था ना, समझ में आई ना बात। इसमें क्या है, प्रतिशत में बदलना है। इसमें भी आप वही प्रक्रिया अपनाओगे, जीरो नाइन, इसमें आप हंड्रेड का मल्टीपल करोगे सौ का, फाइनल में आपका कितना आएगा, नौ सौ आएगा। दो अंक पर पीछे से दशमलव लगाओगे तो आपका नाइन परसेंटेज आएगा। लिखते जाओ और बताते जाओ कि हाँ हम कर लिए हैं। चलिए ओके, इन सब को आपको क्या करना है, प्रतिशत में बदलना है। जितने भी दिए गए हैं बहुत ही ध्यान से देख लो इनको प्यार से और तुरंत कर डालो जल्दी जल्दी से। देखो यार, सब में क्या करना है, आपको सौ से गुणा करना है। आप जानते हो जब आप इनमें सौ से गुणा करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसे रूप में आएंगे। इनमें क्या करना है, एक अंक पर दशमलव लगाना है, ओनली वन डिजिट पर पॉइंट लगाना पीछे से, तो इतना हो जाएगा। फाइनल में एक हज़ार पचास प्रतिशत आपका उत्तर आएगा। उत्तर कितना आ रहा है इससे कोई मतलब नहीं, तरीका सही लगाना। वन डिजिट पे पॉइंट है तो वन पे ही लगाना, यहाँ पे पॉइंट, पॉइंट के बाद वाला जीरो का कोई मतलब नहीं है। हाँ, इसमें भी ऐसे कर लो। अगर छोटी गिनती रहेगी आप देखोगे पॉइंट में तो उसका उत्तर सौ के नीचे आएगा, लेकिन अगर ये गिनती बड़ी रहेंगी तो काफी बड़ा आंसर आएगा। जैसे इसको मैं देखो आप एक हज़ार पचास आया ना, अगर मैं इसमें बात करूं जीरो पॉइंट जीरो फाइव में, इसमें हंड्रेड से अगर हम मल्टीपल करें, सौ से गुणा करें तो हमें पता है क्या आएगा, ये पाँच सौ आएगा, पाँच सौ आएगा ना, और दो अंक पर दशमलव लगेगा पीछे से, तो बच्चा लोग ये आपका ओनली पाँच प्रतिशत आएगा। कितना आएगा, फाइव परसेंट आएगा। हाँ, लेकिन अगर इसी में हम आपको ऐसे बोलें कि जीरो पॉइंट जीरो फाइव नहीं है, सिर्फ फाइव है, तो इसका उत्तर कितना आएगा आप जानते हो, पचास प्रतिशत आएगा। हाँ, इस तरह से आप इन सभी सवालों को हल करोगे। हल करके इनका उत्तर इसी वीडियो में कमेंट करना फटाफट। और अगर आपने pvr study app में कोर्स लिया है और ऐप के अंदर देख रहे हो तो आप इनको हल करके नोट्स बना करके पहले वाले नंबर पे भेजना, सब पीडीएफ बना के एक तरफ से अच्छे से, ठीक है। जल्दी से लिख लो। अगर आपने छोटा सा वीडियो देखा यूट्यूब पे डेमो के रूप में दो तीन मिनट का, तो आप नंबर पे संपर्क करना, आपको बहुत बड़ी बड़ी क्लास मिलेंगी। इस तरह से आप पूरा मैथ सीख पाओगे एकदम बेसिक से। अगला क्या है, भिन्न को प्रतिशत में बदलना है। ध्यान दो, भिन्न को प्रतिशत में कैसे करोगे, बहुत ही ध्यान से समझो। आपको एक बहुत बड़ी बात बता दूं कि इधर साइड में जो ये गिनती आप देख रहे हो हल्का हल्का कटी कटी ना, ये क्लासें बड़ी बड़ी होती हैं, इनके पार्ट हैं छोटे छोटे प्यारे प्यारे जो आपको कभी कभी यूट्यूब पे मिल जाते हैं। यहाँ पर हम साथ में नोट करते चलते हैं कि कितना कितना बीच बीच का पार्ट निकालना। जैसे आपको इसमें से बीच का तीन मिनट का पार्ट दिखा दिया गया यूट्यूब पे, Facebook पे दिखा दिया गया चार मिनट का, तो इसी में का वो पार्ट होता है। लेकिन अगर आप प्रीमियम लिए हो तो आप इन क्लासों को चालीस मिनट, पैंतालीस मिनट, तीस मिनट, दो घंटे देख सकते हो, बड़ी बड़ी क्लास। तो उन्हीं के पार्ट आपको डेमो के रूप में यूट्यूब पे मिल जाते हैं, है ना। चलो, भिन्नों को प्रतिशत में बदलना, जैसा कि मैं शुरू में बता चुका हूं, जब भी हमें कभी क्या करना हो, परसेंटेज में बदलना हो, हम हमेशा क्या करते हैं, सौ से गुणा करते हैं, यानी उसमें हंड्रेड से मल्टीपल कर देते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की संख्या हो, चाहे दशमलव वाली हो या भिन्न वाली हो, कैसे भी हो। तो इनमें भी वही करेंगे, प्रतिशत में बदलना है, गुणा करेंगे। आप इनको काटोगे चार से तो पच्चीस आएगा, ये चार दूना आठ आएगा। यानी आप फाइनल में अगर इनका उत्तर देखोगे तो ये ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंटेज आएगा। समझ में आया ना, कितना आएगा, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत। आगे अगर बढ़ें तो ध्यान देना, आगे क्या है, अगला क्वेश्चन देखो, फाइव अपान फोर क्या है, फाइव अपान फोर। अब देखिए क्या है फाइव अपान फोर, इसको भी क्या करना है, परसेंटेज में चेंज कर, करना है। हमेशा आप क्या करोगे, जब आपको परसेंटेज लगाना है हंड्रेड से मल्टीपल करोगे, मतलब सौ का गुणा करोगे, तो आप इसमें भी क्या करोगे, सौ का गुणा कर लोगे। चार से काट दो, आप जानते हो कि चार दूना आठ और चार पंचे बीस, पच्चीस पंचे का होगा बच्चा, एक सौ पच्चीस प्रतिशत आएगा। मैंने पीछे बता दिया था कि अगर दी गई जो भिन्न है वो अगर इम्प्रॉपर है तो उसका जो आंसर आएगा वो सौ परसेंट से ज़्यादा होगा, और नहीं तो अगर प्रॉपर है तो सौ से छोटा होगा। जैसे देखो ये प्रॉपर फ्रैक्शन थी, इसका उत्तर क्या आया, हंड्रेड परसेंट से कम आया था, वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन थी इसलिए इसका हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा आया। अगर इसकी बात करें, इसमें भी आप हंड्रेड से मल्टीपल करोगे, इसमें भी करोगे और हल करके इसको हमें बताना इसका उत्तर कितना आएगा, चूंकि मैं नहीं करने वाला इसको, ठीक है। कुछ तो खुद से करो यार, खुद से भी कुछ तो करो, कम से कम लाज शर्म करो ना, थोड़ा बहुत तो आप ट्राई करो। हो गया ना, कर लोगे ना इसको। कुछ आपको और भी दिखाते हैं, ये आपके लिए होमवर्क है, इनको नोट करो जल्दी जल्दी फटाफट, इनको घर से करना, प्रतिशत में बदलना, ठीक है। बहुत जल्दी करो, वेरी फास्ट हो गए ना, जल्दी करो, जल्दी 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 जल्दी। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन करना, जिससे कि आप इस तरह से पढ़ सको। इनको भी क्या करना है, आपको प्रतिशत में बदलना है। इनको भी आप उसी तरह करोगे जैसे मैं अभी आपको सिखाया हूँ। जल्दी से लिख लो फटाफट, सब करना घर से, क्योंकि होमवर्क करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर होमवर्क नहीं करोगे तो कुछ भी नहीं होने वाला, याद रखना। होमवर्क जरूर किया करो। नहीं समझ में आए तो नंबर पे संपर्क करो और कमेंट करके बताओ। पहले तो कमेंट करो, क्योंकि नंबर पे नहीं बताया जाता सवाल, कमेंट में ही बताया जाएगा। देखो इसमें थोड़ा सा अलग है, कह रहा है कि कितना भाग रंगीन है। जैसे ये भिन्न में आपको इसको क्या करना, चेंज करना है। मतलब ये एक गोला दिया गया है, इसमें क्या है, ये इतना एक पार्ट है जो कि कलरफुल किया गया है। अब आपको कमेंट करके बताना है कि इस गोले का कितना भाग जो है वो रंगीन है, मतलब भिन्न के रूप में आप कैसे बताओगे, जरा ध्यान से सोचो। अगर आप यहाँ पर गोले में देखो तो ये लग रहा है आपको कितना लग रहा है, ये कुछ ऐसे लग रहा है हमें, ऐसे, हाँ कुछ ऐसे ही लग रहा है ना। मतलब ऐसा लग रहा है कि ये टोटल चार पार्ट में तोड़ा गया है, जिसमें से एक पार्ट को कलरफुल किया गया है। ऐसा ही कुछ है ना कि कुछ और है। यानी टोटल इसमें जितने पार्ट हैं एक दो तीन चार, उसको आप नीचे लिखोगे, ठीक। कलरफुल भाग कितना एक है, इसलिए वन अपान फोर। इसका अगर बोलें कि कलरफुल भाग कितना है तो एक बटा चार। कितना है, एक बटा चार। अगर आपसे पूछा जाए कि इस गोले का कितना भाग ऐसा है जो कलरफुल नहीं है, मतलब जो रंगीन नहीं सादा है, तो कितना भाग है। देखो टोटल भाग तो चार है, चार ही रहेगा, लेकिन एक दो तीन, तीन भाग खाली है, इसलिए अगर बोले रंगहीन, मतलब जितना भाग कलर नहीं किया गया है, कलर नहीं किया गया है वो तीन बटा चार है, और जितना भाग कलर किया गया एक बटा चार है। अगर आप इन दोनों को जोड़ोगे तो एक आ जाएगा, एक का मतलब पूरा एक गोला। हाँ करके देख लो।
अगर दूसरे सवाल की बात करें, यहाँ पर ध्यान दो, ऐसे है और ये ऐसे है, ये चार पार्ट हो गए बच्चा, और इसमें से एक और बन गया, इसे इस तरह से है। अब इसमें से अगर ये पार्ट इसका कलरफुल है और इसमें इतना ही नहीं ये भी कलरफुल है, अब आपसे पूछें कि इसका कितना भाग कलरफुल है तो आप कैसे बताओगे भिन्न के रूप में कितना भाग इसका रंगीन है, बोलो। सबसे पहले आप देखोगे इसमें टोटल भाग कितने हैं, छः हैं, खुद टोटल छः हैं तो नीचे छः लिखोगे। कलरफुल कितने हैं, दो हैं, तो अगर कलरफुल का पार्ट निकालना है तो दो बटा छः भाग क्या है इसका कलरफुल है, मतलब एक बटा तीन भाग। हाँ, हल करोगे उसको एक बटा तीन आएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि इस गोले का कितना भाग ऐसा है जो कलरफुल नहीं है, तो उसका उत्तर आप कमेंट करके हमें बता दो, जल्दी से, जल्दी करो, फटाफट बताओ, बता लोगे ना। देखो कितना भाग कलरफुल नहीं है, बड़ा इजी है, वेरी सिंपल सा है, एक दो तीन चार भाग क्या है कलरफुल जो है नहीं है, और वो कितने में से, छः में से, यानी चार बटे छः क्या है वो रंगहीन भाग है, जितना कलर नहीं किया गया है, जितना कलर किया गया दो बटा छः। इसका आप हमें बताओ कितना भाग कलरफुल है और कितना भाग कलरफुल नहीं है, भिन्न के रूप में बताना, जल्दी बताना, सभी बताओगे, कोई एक नहीं, हर कोई बताएगा। हाँ, आगे देखो अगला क्या है। अगला कहता है बच्चा ये इसमें क्या है, ऐसे ऐसे बना हुआ है, ऐसे बना हुआ है, इसमें ये गोला भी कलरफुल है, ये वाला भी कलरफुल है, ये भी कलरफुल है। इसमें भी हमें कमेंट करके बताओ कि कितना भाग कलरफुल है, कितना भाग कलरफुल नहीं है। इन सबको करना। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए आप देखते रहें अपना pvr study. Channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें और वीडियो को लाइक जरूर करें। जय हिंद। अगर इस वीडियो से आपने कुछ सीखा है तो इसे दोस्तों में शेयर जरूर करना, बिना शेयर किए नहीं जाना कतई, शेयर अवश्य करना।